बचपन के वो दिन और हम। बचपन के दिन भी क्या दिन थे, तब दिल नहीं सिर्फ खिलौना टूटा करता था। अब तो एक आंसू भी बर्दाश्त नहीं होता और तब जी भर कर रोया करते थे। अगर किसी भी इंसान को उसकी ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा टेंशन फ्री दिनों के बारे में याद करने को कहा जाए तो यकीनन सौ में से निन्यानवे लोग अपने बचपन के दिनों को याद करेंगे। बचपन में हमने किसी को भी किसी बात की टेंशन नहीं थी, ना पैसा कमाने की, ना रिलेशन मेंटेन करने की और ना ही किसी को खुश रखने की परवाह थी। हम सभी का बचपन पूरी तरह से अपने पेरेंट्स के हाथों में सिक्योर होता था। लेकिन जैसे ही हम बड़े हुए और रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने लायक हुए कि ज़माने भर की टेंशन से भरी हुई बातें हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बनती जाती हैं। बचपन में जहां हमें अपने आसपास की पूरी दुनिया बहुत ही सिंपल और इजी नज़र आती है, बड़े होने पर अचानक ही वो बड़ी कॉम्प्लेक्स और डिफ़िकल्ट दिखाई देने लगती है। क्यों होता है ऐसा? क्या वाकई हमारे आसपास की दुनिया और हमारे आसपास के लोग जैसे हमें नज़र आते हैं वैसे हकीकत में होते नहीं? इन सवालों का जवाब जानने से पहले मैं आपके सामने एक बहुत ही सामान्य सा अनुभव शेयर करना चाहूँगी। ये एक ऐसा अनुभव है जो हम में से ज़्यादातर लोगों को कभी ना कभी हुआ ही होता है। गर्मी के दिनों में दोपहर को जब हम सन ग्लासेस पहनकर बाहर निकलते हैं तो हमारी आंखों को सूरज की तेज़ रोशनी और गर्मी का एहसास कम होता है। हमें अपने चारों तरफ हल्का सा डार्कनेस नज़र आता है, जैसे शाम का वक्त ना हो गया हो। लेकिन हकीकत में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि हमने अपनी आंखों पर डार्क कलर के सनग्लासेस पहन रखे होते हैं। जैसे ही उन सनग्लासेस को उतार कर हम अपने चारों तरफ देखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ब्राइटनेस हमें नज़र आती है। ये कोई इल्यूजन नहीं होता है और ना ही हमारी आंखों को किसी तरह का धोखा होता है। ये हकीकत ही होती है जिसे हम अपने अनुभव और परसेप्शन के अनुसार देखने की कोशिश करते हैं। इसी वजह से कई बार हम को इनसिक्योर फील करने लगते हैं और इसी वजह से हमें ज़िंदगी की बातें मुश्किल भरी नज़र आती हैं, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि सभी हमसे खुश रहें और हम सभी को किसी न किसी तरह से खुश कर सकें, पर असल में ऐसा होता नहीं है। अपने से जुड़े सभी लोगों को हर वक्त पूरी तरह से खुश रख पाना पॉसिबल नहीं है। किसी न किसी को तो हम में से शिकायत रहेगी ही, किसी न किसी की नज़र में हम बुरे इंसान होंगे ही। ये सब इंसानों के अनुभव के आधार पर ही होता है। ऐसे में चिंता करने की जगह हमें ये समझना होगा कि इसमें हमारी कोई गलती नहीं है, कोई ना कोई तो हमें डिसलाइक ज़रूर करता है। इसलिए हमें अपने अंदर दूसरों की डिसलाइक को सहने की हिम्मत लानी होगी, तभी हम खुश रह पाएंगे और तभी हमें अपने आसपास की दुनिया और लोग बहुत ही सिंपल और ईजी नज़र आएंगे। फिलॉसफी और साइकोलॉजी से जुड़ी इन बातों को प्रैक्टिकल लाइफ में इम्प्लीमेंट कर पाना थोड़ा मुश्किल काम होता है। The courage to be disliked किताब के लेखक ichiro kishimi और fumitake koga ने बहुत ही आसान शब्दों में हमें ये बातें बताई हैं, जिनको जानकर हमारे लिए उन बातों को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर हमेशा खुश रहने की चाबी पा लेना बड़ा ही आसान है। तो आइए सुनते हैं the courage to be disliked किताब की बुक समरी, जो फेमस साइकोलॉजिस्ट Alfred Adler की साइकोलॉजी पर आधारित है। आप सुन रहे हैं Kuku FM, the courage to be disliked book summary, जिसे लिखा है आशीष दलाल ने। मैं हूं आरजे रेणुका, कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। चाइल्डहुड ट्रॉमा। बेशक बचपन के दिन बड़े सुंदर होते हैं, लेकिन बचपन में सारी मौज मज़ा होने के साथ साथ कभी कभी कुछ ऐसी बातें या ऐसे इंसिडेंट हर किसी के साथ हो जाते हैं जिनका असर पूरी ज़िंदगी बना रहता है। Alfred Adler की साइकोलॉजी के आधार पर हम यहाँ चाइल्डहुड ट्रॉमा से जुड़ी कुछ बातें करेंगे। लेखक बताते हैं कि हमारी आज जो भी पर्सनालिटी है वो हमारे बचपन के ट्रॉमा पर ही बेस्ड होती है। अगर हमें बचपन में बुरे अनुभव होते हैं तो बड़े होकर भी वो अनुभव हमारे सबकॉन्शियस माइंड में मौजूद रहते हैं। यहाँ लेखक एक अनुभव शेयर करते हुए बताते हैं कि उनका एक दोस्त था जिसने खुद को अपने साथ हुए एक बहुत बुरे इंसिडेंट की वजह से घर के अंदर कैद कर लिया था। वर्षों तक वो अपने घर से बाहर नहीं निकला था, लेकिन ऐसा नहीं था कि वो घर के अंदर ही कैद रहना चाहता था। वो फिर से नौकरी करना चाहता था, लेकिन उसके लिए भी घर से बाहर निकलने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। कहते हैं कि उनका वो दोस्त एक बहुत ही अच्छा इंसान था और वो सोसाइटी के लिए बहुत कुछ करने की क्षमता रखता था, पर घर के बाहर निकलकर लोगों से मिलने से उसे डर लगता था। किसी भी इंसान का इस तरह का अबनॉर्मल बिहेवियर अचानक से नहीं हो जाता है। हो सकता है लेखक के उस दोस्त के बचपन में कुछ ऐसी घटनाएं हुई हों जिसे वो अनजान लोगों से मिलने से कतराने लगा हो। बच्चा जिस भी फैमिली में पला बड़ा होता है, उस फैमिली में होने वाले हर एक इंसिडेंट का असर उसके मन पर ज़रूर पड़ता है और बड़े होने पर उसका असर उसकी पर्सनालिटी पर साफ दिखाई देता है। उदाहरण के लिए, जैसे अगर किसी को बचपन में बात बात पर टोका गया हो तो बड़े होने पर उस इंसान में कॉन्फिडेंस की कमी हो सकती है। वो अपनी ज़िंदगी में कोई भी इनिशिएटिव लेने से घबराएगा क्योंकि उसे अंदर से डर होगा कि इससे लोग उसे क्रिटिसाइज़ करेंगे। इसी तरह अगर स्कूल में टीचर्स ने किसी बच्चे को बार बार कहा हो कि तुम डफर हो और लाइफ में कभी आगे नहीं बढ़ोगे, तो ये बात भी बच्चे को ठेस पहुंचा सकती है और फिर बड़े होने पर वो बच्चा एक पेसिमिस्ट यानी निराशावादी इंसान बन जाता है। तो दोस्तों, जैसे साइंस की भाषा में कहा जाता है कि हर एक इफ़ेक्ट के पीछे कोई ना कोई कारण होता है, तो ये बात हमारी ज़िंदगी पर भी सौ प्रतिशत फिट बैठती है। हम अपनी ज़िंदगी में जो भी फैसले लेते हैं वो हमारे पास्ट के अनुभवों के आधार पर ही लेते हैं। कहने का मतलब ये है कि हमारा पास्ट हमारे प्रेजेंट और फ्यूचर को कुछ हद तक कंट्रोल करता है। बिना कारण ज़िंदगी में कुछ भी नहीं होता है।
लेखक यहाँ फिर से अपने उस दोस्त को याद करते हुए कहते हैं कि उनका दोस्त घर से बाहर न निकलकर अपने अंदर एक तरह से गुस्से और चिंता को तैयार कर रहा था। उसी चिंता से धीरे धीरे अंदर डर भी पैदा होता है। हमें कोई भी शारीरिक बीमारी आने से पहले हमारा मन उस बीमारी के सिम्टम से प्रभावित होता है और फिर वो हमारे शरीर में बीमार होने के लक्षण पैदा करता है। बेकार की चिंता और डर से सिर में दर्द होने लगता है, पेट में भी दर्द होता है। ये सब हमारे साथ तभी होता है जब हमें अपनी इच्छा न होने पर किसी काम को बलजबरी से करना पड़ता है। यहाँ ये बात भी इम्पोर्टेंट हो जाती है कि हमारे साथ हमारे बचपन में हुई घटनाएँ या अच्छे बुरे अनुभवों के आधार पर ही हमारे सोचने विचारने की एबिलिटी पॉजिटिव या नेगेटिव तरीके से डेवलप होती है। लेकिन दोस्तों, हमारी ज़िंदगी को कोई और डिफाइन नहीं करता है। इसे हम कैसे जीना चाहते हैं, कैसी बनाना चाहते हैं, ये सब डिसाइड करने वाले हम खुद ही होते हैं। नो डाउट पुरानी बातें मन पर प्रभाव डालती हैं, लेकिन उन सब का इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि हमारे सारे डिसीजन हमारे पास्ट के अनुभवों के आधार पर लें। हम अपनी ज़िंदगी में वो ही बन सकते हैं या वही मुकाम हासिल कर सकते हैं जो हम सोचते हैं। लेखक आगे कहते हैं कि हम जिस माहौल में रहते हैं उसी के अनुसार रिएक्ट करना भी सीख जाते हैं। वैसे हमारे साथ होने वाली कुछ घटनाओं पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता है और उन घटनाओं से हमारे अंदर डेवलप होने वाले इमोशंस को भी हम थोड़े वक्त के लिए कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। ऐसा कुछ हम सभी के साथ होता है और अपने इमोशंस पर कंट्रोल न कर पाने की वजह से हम खुद ही अपनी लाइफ को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट बना लेते हैं। इसे एक उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप बहुत ही अच्छे मूड में नया शर्ट पहनकर किसी कॉफ़ी शॉप या चाय की दुकान पर चाय पीने गए। वहाँ वेटर की छोटी सी गलती की वजह से अगर चाय या कॉफ़ी आपके उस नए शर्ट पर गिर जाए तो उस वक्त आपका क्या रिएक्शन होगा? क्या तभी आप बड़े ही अच्छे मूड में होंगे? हम में से ज़्यादातर लोग हमारे साथ होने वाली ऐसी घटनाओं से इतने ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं कि हमारा सबसे पहला रिएक्शन गुस्सा करना होता है। जिस वक्त हम गुस्सा करना शुरू करते हैं, बस उसी वक्त हमारे साथ होने वाली सिचुएशन और ज़्यादा डिफ़िकल्ट होना शुरू हो जाती है। मेरी तरह आपका भी यही सोचना हो सकता है कि किसी और की गलती की वजह से हम अपना नुकसान क्यों सहन करें। ऐसा होने पर गुस्सा आना तो बड़ी नॉर्मल सी बात है, लेकिन लेखक यहाँ पर कहते हैं कि हमारे साथ होने वाली ऐसी सिचुएशन में हम अगर पाँच मिनट के लिए अपने गुस्से वाले इमोशन को कंट्रोल करने में कामयाब हो जाते हैं तो हम विन विन सिचुएशन क्रिएट कर सकते हैं। ऐसा होने से गलती करने वाला इंसान जो हो चुका है उसे भले ही सुधार ना सके, लेकिन वो शर्मिंदा होकर माफ़ी ज़रूर मांगेगा और उसके माफ़ी मांगने का भाव हमारे उस पर गुस्सा करने के बाद माफ़ी मांगने के भाव से बहुत अलग होगा। गुस्सा न कर हम खुद की मेंटल कंडीशन को तो ख़राब होने से बचा सकते हैं, साथ ही संबंधों को भी अच्छी तरह से निभा सकते हैं। ऐसा करना आपको डिफ़िकल्ट लग रहा होगा तो लेखक एक छोटी सी कहानी के आधार पर एक और उदाहरण देते हैं। वे बताते हैं कि किसी घर में माँ उसकी बेटी को किस वजह से डांट रही थी, उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रही थी। उसके बोलने का टोन बहुत ही ज़्यादा ख़राब और डरावना था। तभी फ़ोन की रिंग बजती है और वो महिला कॉल पिक करती है। कॉल पिक करके उसके हेलो बोलने का टोन तो अभी भी बहुत ख़राब ही होता है, लेकिन जब उसे ये पता चलता है कि वो कॉल उसकी बेटी की टीचर की है तो अगले ही पल उसके बोलने का टोन बिल्कुल ही बदल जाता है और वो अपनी बेटी की टीचर से बड़ी अच्छी तरह से बातें करती है। कॉल पूरा हो जाने के बाद वो महिला बेटी को फिर से डांटने लगती है और उसके बोलने का टोन गुस्से वाला हो जाता है। दोस्तों, कई बार हम अपने इमोशंस को एक टूल की तरह यूज़ करने लगते हैं। ऐसा नहीं है कि हम अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ये हम पर ही डिपेंड करता है कि हम उस इमोशन को कंट्रोल करना चाहते हैं या नहीं। आप सुन रहे हैं कुकू एफएम पर courage to be disliked किताब की बुक समरी। आगे के एपिसोड में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि लोग हमें नापसंद क्यों करते हैं, लोग क्यों हमें नापसंद करते हैं। कोई इंसान अगर अपने इमोशंस और अपने पास्ट के द्वारा कंट्रोल हो रहा है तो वो कभी भी नॉर्मल लाइफ जी नहीं सकता है। इसी से लेखक ये कहते हैं कि हमें अपने इमोशंस और पास्ट में हुए अनुभवों को हम पर हावी नहीं होने देना चाहिए। इमोशंस और बुरे अनुभवों को कंट्रोल करना इंसान के हाथ में है। ये नॉर्मल ह्यूमन बिहेवियर होता है कि हमें अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा अच्छी और खुशनुमा ज़िंदगी अपने पड़ोसी की नज़र आती है। हम मन ही मन चाहते हैं कि उसके पास जो कुछ भी है, काश वो हमारे पास भी होता। और ऐसा भी होता है कि कुछ लोगों को लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। हम कहीं ना कहीं उस लेवल को जब अचीव नहीं कर पाते हैं तो हमें भी ये लगने लगता है कि हमें लोग उतना पसंद क्यों नहीं करते हैं। तब हमारे मन में ये थॉट आता है कि हमें उस इंसान जैसा बनना चाहिए ताकि लोग हमें भी उतना ज़्यादा ही पसंद करने लगे। ऐसे विचार अक्सर इंसान के दिमाग में आते रहते हैं। आखिर कौन नहीं चाहेगा कि लोग उसे पसंद करें? यहाँ लेखक ये कहते हैं कि जिस पल हमारे मन में ऐसे ख्याल आते हैं तो हम खुद को दूसरों की तरह बनाने की कोशिश में लग जाते हैं। ये बहुत बड़ी गलती होती है जो हम अक्सर अपनी ज़िंदगी में करते हैं। खुद को बदलना अच्छी बात है, लेकिन किसी के मापदंड के आधार पर खुद को बदलना खुद को खो देने जैसी प्रोसेस है। ऐसा करने से हमारी ज़िंदगी से खुशियाँ दूर जाने लगती हैं। हम किस परिवार में जन्म लेते हैं ये हमारे हाथ में नहीं होता है और ना ही हमारे हाथ में अपने आसपास के सर्कमस्टांस को बदलने के लिए जादुई छड़ी होती है। खुश रहना या न रहना केवल ये ही हमारे अपने हाथ में होता है। अगर हम अपनी खुशियों के लिए दूसरों पर डिपेंड रहते हैं तो हम कभी भी खुश नहीं रह सकते हैं। इंसान अपने आसपास और अपने परिवार के माहौल से ही बहुत कुछ सीखता है। इसी से उसकी अपनी एक पर्सनालिटी डेवलप होती है और इसी पर किसी भी इंसान की lifestyle डिपेंड करती है। lifestyle का मतलब अक्सर इस तरह से ले लिया जाता है कि कमाना, खाना, सोना और मौज करना। सुनने में बहुत ही अच्छा लगता है, मगर इसके बारे में गहराई से सोचे तो ये जीवन का एक ऐसा तरीका है जिसे हम खुद अपनी लाइफ को भी देखते हैं और दूसरों की लाइफ को भी। हर किसी का जीने का अपना एक अलग तरीका और अलग गोल हो सकता है। किसी एक ही इंसिडेंट को लेकर दो इंसानों का नज़रिया अलग-अलग हो सकता है। कोई उसी इंसिडेंट को लेकर खुश हो सकता है तो कोई दुखी। हम कैसे बाहरी घटनाओं को देखते हैं और किस तरह से वे हमें इन्फ्लुएंस करती हैं, हमारे खुश रहने या दुखी होने का कारण उसी पर डिसाइड होता है। हमारा खुश रहना या दुखी होना हमारे आसपास के वातावरण या पास्ट पर बिल्कुल भी निर्भर नहीं होता है। हम अपने प्रेजेंट के साथ अगर खुश नहीं रह पाते हैं तो ये इस बात को इंडिकेट करता है कि हम में खुश रहने के लिए करेज फैक्टर कम है या नहीं है। खुश रहने के लिए करेज या हिम्मत का होना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हमें खुद को बदलने की तैयारी रखनी होती है। ऐसा हमेशा नहीं होता है कि हमें करेज की कमी होती है। एक्चुअली हम ज़िंदगी में जो कुछ करना चाहते हैं उसे हम किसी न किसी बहाने से कल पर टाल जाते हैं। कभी हमें वक्त न मिल पाने की शिकायत होती है तो कभी हम बीमार पड़ जाते हैं, कभी हमारा मूड नहीं होता। ऐसे बहुत से कारण होते हैं जो हमें बदलने से रोकते हैं। अगर हम कुछ नया नहीं कर रहे हैं तो हम कहीं नहीं जा रहे हैं। अपनी ज़िंदगी में हम वहीं होंगे जहां कल को थे। हम में से कई लोगों को रिजेक्शन का फेयर होता है। हम सोचते हैं कि हमने अगर ऐसा किया और किसी को बुरा लग गया तो क्या होगा, या फिर किसी काम में फेल हो गए तो लोग क्या कहेंगे। ऐसे विचार अक्सर उन लोगों के मन में आते हैं जिनमें आत्मविश्वास की कमी होती है और जो लोग खुद को ही पसंद नहीं करते हैं। खुद को पसंद नहीं करने का मतलब ये है कि वो लोग खुद जैसे हैं वैसा ही खुद को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। हमारी ज़िंदगी की सारी प्रॉब्लम्स बस यहीं से शुरू होती है। लेखक कहते हैं कि दुनिया में कोई भी इंसान हमेशा सफल नहीं होता है, उसे किसी न किसी काम में फेलियर तो मिलता ही है और वो कोई ना कोई गलती तो करता ही है। इसीलिए रिजेक्शन का डर रखना बेवकूफ़ी के अलावा और कुछ भी नहीं है। लेकिन ये बात कहना जितना आसान है, ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना उतना ही मुश्किल होता है। जिन लोगों में आत्मविश्वास की कमी होती है वे लोग अक्सर बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस होते हैं। वे हमेशा यही सोच सोच कर परेशान रहते हैं कि लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे। इसी कारण वे किसी के साथ भी नेचुरली व्यवहार नहीं कर पाते हैं। ऐसे लोग अपने आसपास एक शेल या कवच बना लेते हैं और उससे बाहर निकलने की कोशिश नहीं करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि वे अगर लोगों से ज़्यादा मिलेंगे तो हो सकता है उनको रिजेक्शन का सामना करना पड़े या लोग उनको डिसलाइक करें। लो एस्टीम पर्सन को इस तरह का डर हमेशा बना रहता है। दोस्तों, पूरी दुनिया की सच्चाई ये है कि दुनिया में हर किसी को हर कोई पसंद नहीं कर सकता है। किसी को एक इंसान अच्छा लगता है तो हो सकता है किसी और की नज़रों में वो इंसान अच्छा ना हो।
और वैसे भी अगर कोई हमें नापसंद करता है तो इससे हमें नुकसान ही क्या है। लोग हमें पसंद करें या ना करें, हमें तो अपना काम करते रहना है और आगे बढ़ते रहना है। दुनिया के ज़्यादातर लोग अपनी ज़िंदगी में एक लेवल से आगे इसलिए नहीं बढ़ पाते हैं क्योंकि उन्हें अपने से ज़्यादा लोगों की चिंता होती है। लेखक यहाँ पर एक उदाहरण देते हुए बताते हैं कि उनके पास काउंसलिंग के लिए एक लड़की आई थी। वो कॉलेज स्टूडेंट थी। उसे लड़के लड़कियों के ग्रुप में बात करने से डर लगता था। उसे अंदर ही अंदर ये फील होता था कि अगर उसे पसंद नहीं किया गया तो उसके लिए ये कितनी शर्म की बात होगी। उस लड़की से बातचीत करने पर लेखक ने ये जाना कि वो लड़की मन ही मन एक लड़के को चाहती थी और उसकी तरफ अट्रैक्टेड थी। वो अपने मन की फीलिंग्स उस लड़के को बताना चाहती थी, लेकिन उसे ये भी डर था कि उस लड़के ने यदि सबके सामने उसका मजाक बना दिया तो वो ये इंसल्ट सहन नहीं कर पाएगी। लेखक उस लड़की के केस के बारे में और ज़्यादा बताते हुए ये कहते हैं कि उस लड़की में आत्मविश्वास की कमी थी और वो बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस थी। इसकी वजह से वो किसी के साथ भी नेचुरली व्यवहार नहीं कर पाती थी। लेखक ने उसे सलाह दी कि सबसे पहले उसे रिजेक्शन या किसी की नज़रों में नापसंद होने का फेयर छोड़ देना पड़ेगा। अगर वो ऐसा नहीं करती है तो वो अपने मन की बात कभी भी उस लड़के से नहीं कह पाएगी। किसी भी बात के दो पहलू होते हैं, एक हाँ और एक ना। हमें हाँ और ना दोनों ही जवाबों के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। अगर कोई हमें नापसंद करता है तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। हम जैसे हैं वैसे ही बहुत अच्छे हैं। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी अपने से ज़्यादा दूसरों के बारे में सोचते हैं तो ऐसा करना अभी से बंद कर दीजिए। कोई किसी के बारे में नहीं सोचता और सोचता भी है तो अगले ही पल भूल भी जाता है। फिर भी अगर आपको ये रिजेक्ट होने की या डिसलाइक होने की चिंता बनी रहती है तो एक बात का ध्यान रखिए कि इस समस्या का केवल एक ही सल्यूशन है और वो है इस दुनिया में किसी से कोई रिश्ता न रखकर अकेले रहना। ये इस समस्या का कोई प्रैक्टिकल सल्यूशन नहीं है। वैसे दुनिया में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अकेले रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। ऐसा करना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि अकेलापन इंसान को डिप्रेशन में डाल सकता है। पर यहाँ पर अकेलेपन को लेकर लेखक कहते हैं कि अकेले होने से अकेलेपन या इग्नोरेंस की फीलिंग नहीं आती है। ये फीलिंग तो हमारे सोशल कॉन्टेक्स्ट से जुड़ी हुई होती है और वहीं से आती है। मतलब हमें अकेलापन तभी महसूस होता है जब हम लोगों के बीच रहते हैं और उनसे रिजेक्शन या इग्नोरेंस फील करते हैं। इसलिए लेखक philosopher Adler की थियरी को अपने जीवन में अपनाते हुए कहते हैं कि हमारी सारी प्रॉब्लम्स हमारे इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से जुड़ी हुई होती हैं। बने रहें कुकू एफएम पर। अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि क्यों आती है हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स, इंफीरियॉरिटी फीलिंग और इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स।
तो आप यकीनन पिछले एपिसोड में लेखक की कही बात को सुनकर ये ज़रूर कहेंगे कि इंसान किसी से रिलेशन रखे बिना अकेले जी नहीं सकता है। भले ही उस रिलेशन में कितनी ही मुश्किलें क्यों ना हो, हर कोई किसी का साथ चाहता है। ये बात तो बिल्कुल सही है, हम अपनी ज़िंदगी में एक दूसरे की हेल्प के बिना आगे बढ़ ही नहीं सकते हैं। दोस्तों, हम जिस भी परेशानी में होते हैं या जिस बात की भी चिंता करते हैं, उसका हिस्सा केवल हम अकेले नहीं होते हैं। हमारे से जुड़े दूसरे लोग भी कहीं ना कहीं उन बातों से जुड़े होते हैं। हमारी बहुत सी समस्याएं लोगों से जुड़ी हुई हमारी फीलिंग की वजह से ही पैदा होती हैं। अगर इस बात पर ध्यान दें तो हम पाएंगे कि अपनी लाइफ में हम कभी-कभी इन्फीरियर होने की फीलिंग करते हैं। जानते हैं ऐसा क्यों होता है? लेखक बताते हैं कि हर इंसान में थोड़ी बहुत जेलसी की भावना ज़रूर होती है। ये किसी में कम होती है तो किसी में ज़्यादा। इसी के चलते जब हम अपने किसी परिचित को अपने से बहुत ज़्यादा तरक्की करते हुए पाते हैं तो कभी-कभी हमें उसके भाग्य पर ईर्ष्या होने लगती है। लेकिन यही बात अगर किसी अनजान इंसान से जुड़ी हो तो हमें उतना फ़र्क नहीं पड़ता है। इसलिए लेखक कहते हैं कि इन्फीरियॉरिटी फीलिंग का होना और कुछ नहीं, बल्कि ये जजमेंट करना है कि हमारे पास जो कुछ भी है वो दूसरों की तुलना में कुछ कम है। इसी जजमेंटल वैल्यू की वजह से हमारे अंदर नेगेटिव फीलिंग पैदा होती है। ये इन्फीरियॉरिटी फीलिंग किसी भी तरह से हो सकती है। अगर किसी की हाइट कम है या कोई बहुत ज़्यादा मोटा है तो कोई काला है। इन सब बातों की तुलना किसी और से करने पर हम धीरे-धीरे ये महसूस करने लगे हैं कि हम दूसरों की तुलना में बेटर नहीं हैं, बल्कि हकीकत में ऐसा तो नहीं है। हम में वो सब क्वालिटी होती है जो दूसरों में होती है और कई बार दूसरों से कई ज़्यादा होती है। लेखक आगे कहते हैं कि हमें रिजेक्शन या इग्नोरेंस के डर को दूर भगाना है तो हमें दूसरों से खुद की तुलना करना छोड़ना होगा। ऐसा करना तो पॉसिबल नहीं है ना, तो जस्ट चिल और लोगों से बात करते रहिए, खुद को एक्सेप्ट करना सीख जाइए। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए लेखक कहते हैं कि कोई भी इंसान चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, भले ही वो बहुत बड़ा बिजनेसमैन हो या अपनी फील्ड में गोल्ड मेडलिस्ट, दुनिया के कमज़ोर से कमज़ोर और सबसे ज़्यादा पावरफुल इंसान में भी इन्फीरियॉरिटी फीलिंग होती है। किसी में ये ज़्यादा होती है तो किसी में कम। कोई भी इंसान जब पैदा होता है तो वो हेल्पलेस सिचुएशन में होता है। अपनी हर ज़रूरतों के लिए वो दूसरों पर डिपेंड होता है और जल्द से जल्द वो इस हेल्पलेस सिचुएशन से बाहर निकलना चाहता है। लेखक हेल्पलेस सिचुएशन से किसी के भी बाहर निकलने की हैबिट को सुपीरियॉरिटी की तरफ दो कदम बढ़ाना कहते हैं। इसे सरल शब्दों में खुद इम्प्रूव करने की उम्मीद भी कह सकते हैं। उदाहरण के लिए बच्चा जब छोटा होता है तो वो अपने पैरों पर चलने की कोशिश करता है, बोलना सीखने की कोशिश करता है और एक के बाद एक बातें सीखते हुए वो खुद को इम्प्रूव करता रहता है। यहाँ लेखक बड़े ही साफ शब्दों में कहते हैं कि अगर हम इन्फीरियॉरिटी फील कर रहे हैं तो ये हमारे लिए एक वार्निंग है खुद को इम्प्रूव करने की। इसीलिए हमारे अंदर इन्फीरियोरिटी फीलिंग का होना कोई बुरी बात नहीं है। हर कोई अपने आज की तुलना में कल अच्छी लाइफ जीना चाहता है। हर कोई कल और ज़्यादा खुश रहना चाहता है। हर कोई तरक्की करना चाहता है। तो अगर हमारी इन्फीरियोरिटी फीलिंग हमें आगे बढ़ने और कुछ सीखने के लिए फोर्स कर रही है तो ये अच्छी बात है। लेकिन अगर कोई इन्फीरियोरिटी फीलिंग को जानने के बाद भी आगे बढ़ने के लिए कोई स्टेप नहीं लेता है तो ये उसके लिए आगे चलकर सही में बहुत बड़ी परेशानी का कारण हो सकता है। दोस्तों, यहाँ पर यह जानना ज़रूरी है कि इन्फीरियोरिटी फीलिंग इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स से अलग है। ज़्यादातर इंसान दोनों के बीच रहे अंतर को समझ नहीं पाते हैं। किसी भी चीज़ का कॉम्प्लेक्स होना एक एबनॉर्मल मेंटल स्टेट है जो इमोशंस और आइडियाज़ के साथ डील करती है। इसका इन्फीरियोरिटी फीलिंग के साथ कोई लेना देना नहीं है। इन्फीरियोरिटी फीलिंग किसी भी इंसान के ग्रोथ फैक्टर से जुड़ी हुई होती है। जैसे अगर हम ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं तो उस बात को एक्सेप्ट कर ये मान लेते हैं कि हमें ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों की तरह अगर अपनी लाइफ में सुख सुविधाएँ जुटानी हैं तो हमें उसके लिए उनसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। इसे फीलिंग ऑफ इन्फीरियोरिटी कहते हैं। लेकिन अगर हम ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं और उसके लिए ये एक्सक्यूज़ देते हैं कि हम दूसरों से कम पढ़े लिखे हैं, तो हम अपनी ज़िंदगी में दूसरों की तरह सफल नहीं हो सकते हैं। इसे इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। सरल शब्दों में कहें तो इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का होना हमारे लिए हानिकारक है, क्योंकि ऐसा होने से हम खुद को बदलने और आगे बढ़ने की बजाय हार मान लेते हैं, जबकि इन्फीरियोरिटी फीलिंग होने से हमें जो सिचुएशन आगे बढ़ने से रोक रही होती है, हम उससे लड़कर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। किसी भी इंसान में इन्फीरियोरिटी फीलिंग लंबे समय तक नहीं रह सकती है। जैसे जैसे हम फीलिंग ऑफ इन्फीरियोरिटी की वजह जानना शुरू करें, उसे दूर करने के उपाय करने लगते हैं, वो वैसे वैसे दूर होती जाती हैं। इसके लिए हमारे अंदर करेज का होना बहुत ज़रूरी है। लेखक बताते हैं कि जिन लोगों में करेज की कमी होती है, वो लोग इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार बहुत ही जल्दी हो जाते हैं। जिस तरह से कुछ लोग इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार होते हैं, वहीं कुछ लोग सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का भी शिकार होते हैं। ये इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स के बिल्कुल ऑपोजिट है। इसे एक उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। यदि कोई इंसान ने अपने पास्ट में बहुत ज़्यादा सफलता हासिल की है और अब अपने प्रेजेंट में वो उतना ज़्यादा सफल न हो, तो अक्सर ऐसे लोग अपने पास्ट को याद कर जीने लगते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऐसे लोगों को रियलिटी को एक्सेप्ट करना बहुत मुश्किल होता है और अपनी प्रेजेंट सिचुएशन में भी वो खुद को दूसरों की तुलना में कुछ स्पेशल होने की फीलिंग रखते हैं। लेकिन दूसरे लोग उनको प्रेजेंट टाइम में वो मान सम्मान नहीं दे पाते हैं जो उन्होंने पास्ट में हासिल किया होता है। इसी से उन्हें अपने पास्ट को याद कर उसी में जीना अच्छा लगता है। दोस्तों, जिस तरह से इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का होना हमारे लिए हानिकारक है, उसी तरह सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का होना भी कोई अच्छी बात नहीं है। दोनों ही तरह के कॉम्प्लेक्स से हमारी सक्सेस एक जगह पर आकर रुक जाती है और वहाँ से हम फिर आगे नहीं बढ़ पाते हैं। जिंदगी मुश्किल नहीं है, इस दुनिया में हर इंसान अपने आप में यूनिक है। लेखक कहते हैं कि हमें कभी भी किसी के साथ अपनी तुलना नहीं करनी चाहिए। कहने को ये बात बहुत ही आसान है, लेकिन हकीकत तो ये होती है कि हम में से कोई भी खुद को किसी के साथ कंपेयर कभी न कभी तो करते ही हैं। इसी बात को लेकर लेखक आगे और ये कहते हैं कि जब हम एक दूसरे के साथ अपनी तुलना करते हैं तो हम खुद को और दूसरों को अच्छा या बुरा दो कैटेगरी में डालकर परसेप्शन क्रिएट करना शुरू कर देते हैं। अच्छे और बुरे की तुलना के साथ ही इन्फीरियोरिटी और सुपीरियोरिटी की फीलिंग भी पैदा होना शुरू हो जाती है। यहाँ हमें एक बात ध्यान रखनी है कि भले ही दुनिया का हर इंसान अपने आप में यूनिक हो, हर किसी में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो, लेकिन इसी यूनिकनेस और डिफरेंस होने के साथ हर इंसान इक्वल है। लेखक की कही ये बात थोड़ी कंफ्यूजिंग लग सकती है, लेकिन अगर गहराई से इस बारे में सोचा जाए तो हम पाएंगे कि नॉलेज, एक्सपीरियंस और रिस्पॉन्सिबिलिटी के आधार पर हर किसी में थोड़ा बहुत डिफरेंस ज़रूर होता है, लेकिन हर इंसान में इस डिफरेंस को उसकी ह्यूमन वैल्यूज़ के साथ नहीं जोड़ा जा सकता। हर इंसान एक बराबर ही है, लेकिन एक जैसा कभी नहीं हो सकता है। उदाहरण के लिए किसी बच्चे को अपने जूते की लेस बांधने में दिक्कत हो सकती है या किसी एडल्ट को मुश्किल सिचुएशन में सही डिसीजन लेने में परेशानी हो सकती है, पर इसका मतलब ये नहीं होता है कि वे किसी से इन्फीरियर हैं या कोई उनसे सुपीरियर है। इसी वजह से लेखक इस बात पर जोर देकर बार बार कहते हैं कि हर इंसान एक बराबर ही है, लेकिन एक जैसा कभी नहीं। अगर कोई इंसान लगातार किसी फील्ड में आगे बढ़ता रहता है और कोई इंसान उसी आगे बढ़ने वाले इंसान की तरह एबिलिटी और कैपेबिलिटी होने के बावजूद उस फील्ड में अपना एक्सेलेंस नहीं दे पाता है, तो इसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि पीछे रहने वाला इंसान इन्फीरियर है। हर किसी की लाइफ का उद्देश्य अलग अलग होता है, सबके सपने और वैल्यूज़ अलग अलग होते हैं और उसी के अनुसार इंसान अपने जीवन की प्रायोरिटीज़ डिसाइड करता है। अक्सर हम इस बात को लेकर परेशान होते रहते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं। किसी ख़ास फंक्शन में जाने से पहले हम कई बार ख़ुद को मिरर में देखकर ये कंफर्म करते हैं कि हम ठीक तो लग रहे हैं। हकीकत तो ये है कि हम खुद को लेकर जितना कॉन्शियस रहते हैं उतना कोई भी हमारे पर ध्यान नहीं देता है, लेकिन फिर भी हर इंसान लोगों के बारे में सोचकर थोड़ा बहुत परेशान तो होता ही है। लेखक इसके पीछे का कारण बताते हुए कहते हैं कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कहीं ना कहीं हम अपने इंटरपर्सनल रिलेशंस में कंपटीशन करते हैं। यही कारण होता है कि कई बार इंसान अपने पास सब कुछ होने के बावजूद भी खुशी को सेलिब्रेट नहीं कर पाता है। अपने इंटरपर्सनल रिलेशन में कंपटीशन की बात सुनकर आपको थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन ये कंपटीशन सभी की ज़िंदगी में होता है। ज़्यादा दूर नहीं जाते हैं और इसे एक बहुत ही साधारण उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। किसी भी परिवार में जब एक ज़्यादा बच्चे होते हैं तो अक्सर जाने अनजाने में खुद पेरेंट्स ही उन सिबलिंग के बीच कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं। अगर दो बच्चों में से एक बच्चा ज़्यादा होशियार होता है तो परिवार में उसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। ऐसा नहीं है कि ऐसा करते हुए दूसरे बच्चे को इग्नोर किया जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये डिफरेंस ज़रूर होता है। तो किसी भी इंसान में इन्फीरियोरिटी की फीलिंग और कॉम्प्लेक्स के बीच उसके बचपन में ही डालना शुरू हो जाते हैं। यहाँ लेखक हमें ये बताते हैं कि इसी वजह से हमें इन्फीरियोरिटी फीलिंग और इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स के बीच रहे डिफरेंस को समझना और समझाना बहुत ज़रूरी है। एक पॉजिटिव फीलिंग है तो एक नेगेटिव, एक ज़िंदगी बना सकती है तो एक ज़िंदगी को तबाह कर सकती है। तो दोस्तों, अगर आप अपने आसपास, अपने परिवार या अपने किसी रिलेशन में किसी को इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स में जीते हुए देख रहे हैं तो उसके इस कॉम्प्लेक्स को फीलिंग में बदलने की एक कोशिश ज़रूर कीजिए। क्या पता हमारा एक छोटा सा प्रयास ही किसी की ज़िंदगी पूरी तरह से बदल दे। इस बात पर आप सोचिए। हम मिलते हैं अगले एपिसोड में नई और इंटरेस्टिंग बात पावर स्ट्रगल और लाइफ टास्क के साथ। क्या है पावर स्ट्रगल और लाइफ टास्क? कई बार हमारे किसी के साथ आपसी रिश्तों में तनाव पैदा होने लगते हैं। रिश्तों में ये जो तनाव होता है वो पावर स्ट्रगल की वजह से होता है। पावर स्ट्रगल और कुछ नहीं बल्कि खुद को दूसरों की नज़र में सही साबित करने या अपने इक्का जमाने की जिद होती है। ये पावर स्ट्रगल अक्सर हस्बैंड और वाइफ के रिलेशन में देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि ये पावर स्ट्रगल केवल अडल्ट्स में ही होता है। कई बार बच्चे भी जाने अनजाने में रिश्तों को लेकर पावर स्ट्रगल करते हैं। बच्चों की बात करें तो आपने भी ये हर बच्चे के केस में महसूस किया ही होगा कि जब बच्चों पर हम अटेंशन नहीं देते हैं तो वो हमारा ध्यान अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए कुछ ऐसी हरकतें करने लगते हैं जिसे देखकर हमें कभी इरिटेशन होने लगती है। बच्चा जब हमारे न कहने पर भी अपनी वो हरकतें बंद नहीं करता है तो हमारा गुस्सा बढ़ता है और हम उस बच्चे को डांट देते हैं या मार देते हैं। ये हमारा पावर स्ट्रगल होता है। वहीं बच्चा हमारे इस पावर स्ट्रगल पर कुछ इस तरह से रिएक्शन देता है या कोई ऐसी जिद कर बैठता है जो हमें पूरी करनी ही पड़ती है। ये बच्चे का पावर स्ट्रगल कहलाता है। कहने का मतलब ये है कि जाने अनजाने में हर कोई एक दूसरे पर जीत हासिल करना चाहता है। हमारे आपसी रिश्तों के बीच जो तनाव या मनमुटाव पैदा होता है वो इसी पावर स्ट्रगल की वजह से होता है। इससे बचने के लिए लेखक सुझाव देते हैं कि जब भी हमें ये महसूस होने लगे कि किसी के साथ किसी बात या एक्शन को लेकर हमारे अंदर पावर स्ट्रगल पैदा हो रहा है तो हमें उस वक्त चुप हो जाना चाहिए और कोई रिएक्शन नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से सामने वाले के गुस्से को आग नहीं मिलेगी और हम आपसी रिश्तों की उलझन को बड़ी आसानी से सुलझा सकेंगे। दोस्तों, ज़िंदगी में हम दुखी उसी वक्त होते हैं जब हमें खुश रहने की हिम्मत की कमी हो जाती है। हर किसी की ज़िंदगी के अपने अपने गोल होने के बावजूद सबका जीने का गोल तो एक ही होता है और वो गोल होता है कि मैं अपने खुद के पैरों पर खड़ा होकर सोसाइटी में शांति से जी सकूँ, मैं लोगों को सपोर्ट कर सकूँ ताकि वक्त पड़ने पर मुझे उनका सपोर्ट मिल सके। ये हर किसी की ज़िंदगी का प्राइमरी और बहुत ही बेसिक गोल होता है।
इस गोल को हर कोई अपनी ज़िंदगी में अचीव करता ही है, जैसे लेखक लाइफ टास्क का नाम देते हैं। सुनने में ये थोड़ा अजीब सा लगता है, लेकिन लाइफ टास्क का बहुत बड़ी और गहरी साइकोलॉजी थियरी नहीं है। लेखक इसे आगे task of work, task of friendship और टास्क ऑफ लव में डिवाइड करते हुए डिस्क्राइब कर बताते हैं कि बचपन में हर बच्चा अपने पेरेंट्स पर डिपेंडेंट होता है, लेकिन उनकी ये डिपेंडेंसी फॉरएवर नहीं होती है। बड़ा होने पर हर कोई सेल्फ डिपेंड होना चाहता है और होता ही है। ये ही लाइफ का नियम होता है। सेल्फ डिपेंड होने का मतलब यहाँ केवल पैसा कमाने के लिए केवल काम करने को लेकर ही नहीं है। सेल्फ डिपेंड होना मतलब अपनी और अपने से जुड़े सभी लोगों की जिम्मेदारी को उठाने की एबिलिटी और कैपेबिलिटी डेवलप करना है। लेखक लाइफ के इस फेज को टास्क ऑफ वर्क कहते हैं। जैसे जैसे हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाते हैं, लोगों से हमारे रिलेशन का दायरा भी वैसे ही बढ़ता जाता है। हम अपनी ज़िंदगी में खुद ऐसे दोस्त बनाते हैं जो ज़रूरत पड़ने पर हमारे काम आते हैं और ज़रूरत पड़ने पर हम उनके काम आते हैं। लेखक लाइफ के इस फेज़ को टास्क ऑफ फ्रेंडशिप कहते हैं, लेकिन यहाँ एक बात जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी लाइफ के इस फेज़ की सक्सेस इस बात पर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करती कि हमारे पास कितने दोस्त हैं। अगर हमारे पास बीस दोस्त हैं, लेकिन उनके साथ हमारी कोई गहरी बॉन्डिंग नहीं है, तो ऐसी दोस्ती किसी काम की नहीं होती है। यहाँ ये बात भी उतनी ही सही है और ये ज़रूरी नहीं है कि हर किसी की ज़िंदगी में कोई क्लोज़ फ्रेंड हो ही। कई लोग दुनिया में ऐसे होते हैं, उन्हें किसी दोस्त की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऐसे लोग अक्सर सेल्फ सेंट्रिक होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि उनको किसी से कोई मतलब नहीं होता है। ये उनके स्वभाव की कमज़ोरी होती है कि वे दोस्त नहीं बन पाते हैं। इसी तरह और आगे बढ़ने पर हम किसी के प्यार में पड़ते हैं या किसी को अपने लाइफ पार्टनर के रूप में चुनते हैं और अपनी लव लाइफ की शुरुआत करते हैं। लेखक यहाँ बताते हैं कि हम जिस इंसान के साथ खुलकर बातें कर पाते हैं, कुछ को एक्सप्रेस कर पाते हैं और उससे बिना किसी डर के अपनी हर चीज़ शेयर कर पाते हैं, तो वहाँ सच्चा प्यार पनपता है। तब जाकर हम अपनी फैमिली बनाते हैं। लेखक लाइफ के इस फेज़ को टास्क ऑफ लव कहते हैं। जो इंसान अपनी ज़िंदगी के इन टास्क को अच्छी तरह से निभाता चला जाता है, वो वक्त के साथ अपने दूसरे गोल्स और इंटरपर्सनल रिलेशंस को भी बड़ी अच्छी तरह से निभा लेता है। हमारी लाइफ के ये तीन फेज़ ही ये डिसाइड करते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी को कितने अच्छे तरीके से समझा और हम किसी की नज़रों में पसंद या नापसंद होने की बात को कितनी हद तक बचा सकते हैं। लेखक आगे कहते हैं कि कई बार हम अपने इस लाइफ के टास्क से बचने की कोशिश करते हैं। जब हमारे इंटरपर्सनल रिलेशन में कोई गड़बड़ होना शुरू होती है तो उसका ब्लेम हम दूसरों पर डालकर खुद को निर्दोष साबित करने की कोशिश करते हैं। ऐसा अक्सर मैरिज लाइफ में होता है। वर्षों तक एक साथ रहने के बाद जब कपल्स डिवोर्स ले लेते हैं तो उसके पीछे का कारण यही होता है कि दोनों अपनी लाइफ के टास्क को ईमानदारी पूर्वक नहीं निभा रहे होते हैं।
इंसान जब किसी की कमियों को देखने की शुरुआत करता है तो उसी वक्त से वो इंसान उसे बुरा नजर आने लगता है। यहाँ लेखक पहले की बात को रिवाइज करते हुए कहते हैं कि हर इंसान अपने आप में यूनिक है और उसमें जो डिफरेंस है, अगर उसे उसके जीवन मूल्यों से जोड़कर देखने का हम परसेप्शन बना लेते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे इंटरपर्सनल रिलेशन टूटने लगते हैं। ज़िंदगी अगर हमारी है तो उसे अपनी तरह से जीने की आज़ादी और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमारी ही है। इसीलिए लेखक फिर से करेज शब्द का इस्तेमाल करते हुए कहते हैं कि अगर हम अपने लाइफ टास्क को सही तरीके से नहीं पूरा कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम खुद अपनी ज़िंदगी को धोखा दे रहे हैं। हम कुछ बातों के लिए दूसरों को ब्लेम इसलिए करते हैं क्योंकि हमें एक्सेप्ट करने की हिम्मत नहीं होती है। हम अपने इंटरपर्सनल रिलेशन को बिगाड़ना नहीं चाहते हैं, इसलिए कई बार हम जो नहीं होते हैं वो होने का ढोंग करते हैं। लेखक इसे लाइफ टास्क से दूर भागने के लिए एक स्ट्रॉन्ग एक्सक्यूज़ कहते हैं। हम अपनी एक्सक्यूज़ेस से खुद को बचाकर अपनी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, जिसके बारे में हम आगे के एपिसोड में जानेंगे। जीने की आज़ादी। दोस्तों, अगर ज़िंदगी में आज़ादी की बात की जाए तो क्या आप बता सकते हैं कि हम सभी की ज़िंदगी में ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमें हर तरह की आज़ादी दे सकती है? मतलब हम जब जो चाहें उसे कर सके। जब ज़िंदगी में आज़ादी या फ्रीडम को लेकर सवाल उठते हैं तो ये ह्यूमन टेंडेंसी है कि सबसे पहले हमारी नज़र पैसों के ऊपर जाकर ठहर जाती है। हम ये सोचते हैं कि हमें जो कुछ भी करना पड़ा वो केवल पैसों के कारण ही करना पड़ रहा है। जिन लोगों के पास अच्छा खासा पैसा होता है वे सुख की ज़िंदगी बिताते हैं और वे जब जो चाहे वो कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। लेकिन क्या पैसों से ज़िंदगी की खुशी खरीदी जा सकती है? यकीनन इस सवाल का जवाब ना ही होगा। पैसा हर किसी की ज़िंदगी की प्राइमरी ज़रूरत ज़रूर है, लेकिन इससे खुशी कभी नहीं मिलती। पैसों से खुशी नहीं मिलती है, बात तो सही है, पर यह बात भी उतनी ही सच है कि पैसों की कमी की वजह से इंसान रिलैक्स फील नहीं कर पाता है। इसकी कमी इंटरपर्सनल रिलेशन को भी अफेक्ट करती है। हम सभी अपनी ज़िंदगी में खुद की एक पहचान बनाना चाहते हैं। ये डिज़ायर तो सभी में होता ही है और इसका संबंध कहीं ना कहीं फ्रीडम से भी होता है। इंसान अपनी ज़िंदगी में दो तरह से अपनी पहचान बनाता है। एक, जब वो किसी दूसरे की वजह से जाना जाता है और दूसरा, वो खुद अपने नाम या अपनी वजह से जाना जाता है। दोनों ही तरह की पहचान में ज़मीन आसमान का अंतर है। दूसरे जब हमें पहचान देते हैं या हमें अप्रिशिएट करते हैं तो ये बात हर किसी के लिए खुशी की बात होती है। दूसरों से जब हमें अप्रिसिएशन मिलता है तो हमारे अंदर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। लेखक कहते हैं कि दूसरों से पहचान पाने या अप्रिसिएशन पाने की उम्मीद रखना खतरनाक साबित हो सकता है। हर किसी को अपनी प्रशंसा अच्छी ही लगती है, लेकिन लेखक यहाँ एक उदाहरण देते हुए कहते हैं कि अगर ऑफिस में हम कोई काम बड़े मन से करें और हमें उस काम को लेकर कोई भी अप्रिसिएशन न मिले या कोई उसे नोटिस ही न करे, तो शायद अगली बार हम कोई भी काम केवल इसलिए करेंगे क्योंकि हमें उस काम को करने का पैसा मिल रहा है। अपने काम की प्रशंसा न मिलने पर हमें वो मोटिवेशन नहीं मिलता है जिसकी चाह हमें होती है। तो सवाल ये उठता है कि हम क्यों ये एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि दूसरे हमें रिकॉग्नाइज करें? क्या हमारी दूसरों से ये उम्मीद होती है कि वे हमारे लिए दो ऐसे शब्द बोलें जिसे सुनकर हमें अच्छा लगे? इन सवालों का जवाब देते हुए लेखक बताते हैं कि ऐसा रिवॉर्ड पाने का इन्फ्लुएंस और पनिशमेंट एजुकेशन की वजह से होता है। यदि कोई अच्छा काम करता है तो उसे अप्रिसिएशन की उम्मीद होती है और गलत काम करने पर उसी अनुसार सज़ा या पनिशमेंट मिलती है। नॉर्मली हर इंसान की ये सोच होती है कि यदि कोई उसे अप्रिशिएट नहीं करेगा तो वो अप्रोप्रिएट एक्शन नहीं लेगा और यदि कोई किसी गलत काम के लिए उसे पनिश नहीं करेगा तो वो उसे कभी कभी करता ही रहेगा। किसी इंसान की अगर ऐसी सोच होती है तो ये बिल्कुल गलत होती है। अपने किसी नज़दीकी इंसान से अपनी तारीफ़ के दो बोल सुनने की इच्छा का होना एक बहुत ही नॉर्मल एक्सपेक्टेशन है। पर लेखक यहाँ कहते हैं कि ऐसा कर हम अपनी ज़िंदगी दूसरों के एक्सपेक्टेशन को पूरा करने के लिए जी रहे होते हैं। अगर हम अपनी ज़िंदगी अपने लिए नहीं जीते हैं तो हमारी खुशी और दुखी होने की वजह दूसरों के हाथों में चली जाती है। अगर हम दूसरों के एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं करते हैं तो बदले में उसका गुस्सा होना नेचुरल बात है। जॉब में अक्सर ऐसा होता है, हम जॉब में जो भी काम करते हैं वो दूसरों की डिज़ायर को सेटिस्फाई करने के लिए ही करते हैं। इसी वजह से कई बार हम अपनी जॉब में टेंशन में होते हैं क्योंकि हमें सेल्फ रिकग्निशन का डर बना रहता है। लेखक इसलिए कहते हैं कि हमें दूसरों की एक्सपेक्टेशन की परवाह बहुत ज़्यादा न कर अपने लिए भी सोचना चाहिए। लेखक की ये सलाह थोड़ी सेल्फ सेंट्रिक सी जान पड़ती है, लेकिन इससे होने वाले फ़ायदे के बारे में लेखक और भी बहुत कुछ कहते हैं। इंटरपर्सनल रिलेशन प्रॉब्लम ज़्यादातर इंसान के बचपन से ही होना शुरू हो जाती है। बचपन में बच्चे की लाइफ के सारे डिसीजन पेरेंट्स लेते हैं। ऐसा होना बिल्कुल नॉर्मल है क्योंकि ये तो हम सभी जानते ही हैं कि किसी भी इंसान में डिसीजन लेने की एबिलिटी एक उम्र के बाद ही आती है। लेकिन यहाँ चाइल्ड और पेरेंट के रिलेशन में होता ऐसा है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर कई बार बहुत ही ज़्यादा हाइपर हो जाते हैं। बच्चों की लाइफ में भी कुछ लाइफ टास्क ऐसे होते हैं जो केवल उनको ही पूरा करना चाहिए, लेकिन वो टास्क करने में उनके पेरेंट्स उनकी मदद ज़रूरत से ज़्यादा कर देते हैं। उदाहरण के लिए अगर बच्चा ठीक से पढ़ नहीं रहा है, स्कूल जाने में आनाकानी कर रहा है, होमवर्क पूरा नहीं कर रहा है, तो ऐसे में किसी भी पेरेंट्स का अपने बच्चे के इस बिहेवियर को लेकर परेशान होना नॉर्मल बात है। पढ़ाई करना, स्कूल जाना और होमवर्क करने या बच्चे का टास्क होता है। पेरेंट्स उसे ये सब करने के लिए फोर्स कर सकते हैं, लेकिन ये करना तो बच्चे को ही होता है। ये ठीक बिल्कुल उस घोड़े वाली उस कहावत जैसी है कि आप घोड़े को नदी तक तो फोर्सफुली ले जा सकते हैं, लेकिन पानी पीना या ना पीना घोड़े की अपनी मर्जी होती है। इस बात के लिए उसे फोर्स नहीं किया जा सकता है।
बच्चों के मामले में ज़्यादातर होता यह है कि बच्चे के होमवर्क न करने पर खुद पेरेंट्स उसका होमवर्क कर देते हैं, जो कि एक गलत बात होती है। हमारे इंटरपर्सनल रिलेशन में हमें इन्हीं छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि परिवार में हर किसी के टास्क के बीच बाउंड्री लाइन नहीं खींची तो वो आगे जाकर परेशानी का कारण बन सकती है। परिवार में एक दूसरे की मदद करना अच्छी बात होती है, लेकिन किसी भी इंसान की इंटरपर्सनल ग्रोथ के लिए उसकी मदद तभी करनी चाहिए जब सही में उसे मदद की ज़रूरत हो, वरना एक दूसरे से एक्सपेक्टेशन गलत सेट होते रहेंगे और हमारी लाइफ उतनी ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जाएगी। इंटरपर्सनल रिलेशनशिप और होलिज्म। हमारी ज़िंदगी में अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि हम दूसरों के इमोशंस को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देकर उसके एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करने का ट्राई करते हैं। ऐसा ज़्यादातर हमारे पेरेंट्स और लाइफ पार्टनर के रिलेशन में होता है। हमारे किसी डिसीजन पर किसी का खुश होना या नाराज़ होना उनका अपना टास्क है। यदि हम उसकी परवाह करते हैं तो हम अपना खुद का टास्क जो कि हमें हमारी लाइफ के लिए सही डिसीजन लेने के बारे में होता है, उसे अच्छी तरह से पूरा नहीं कर पाते हैं। ऑफिस में अगर बॉस का मूड ठीक नहीं होता है तो ये उसकी प्रॉब्लम है, ये उसका अपना टास्क है और उसकी वजह से हमें दो बातें सुननी भी पड़ जाएं तो इसकी परवाह नहीं होनी चाहिए। हमें केवल उसी बात पर फोकस करना चाहिए जो हमारे अपने टास्क से जुड़ी हुई होती है। इसी तरह अगर किसी का हमें पसंद करना या नापसंद करना या फिर हमारे बारे में कोई बुरी या अच्छी प्रतिक्रिया देना, ये सब दूसरों का टास्क है। अगर हम उनके लिए इस टास्क पर फोकस करने लगते हैं तो हमारी प्रोग्रेस वहीं रुक जाती है। ऐसा करना कुछ हद तक हमें सेल्फ सेंट्रिक पर्सन बना सकता है, लेकिन लेखक का खुद को सेल्फ सेंट्रिक होने वाली बात का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि हमें अपने और दूसरों के टास्क के बीच एक क्लियर बाउंड्री लाइन बना लेनी चाहिए। ऐसा करने से लाइफ के बहुत सारे काम बहुत आसान हो जाते हैं। जैसे किसी किताब को पढ़ने के लिए हमें किताब और आंखों के बीच एक दूरी बनानी पड़ती है, तभी हम उस किताब को पढ़ पाते हैं। यदि किताब और आंखों के बीच ये दूरी न रखी जाए तो हमारे लिए किताब पढ़ना मुश्किल काम हो जाएगा। ठीक यही बात हमारे इंटरपर्सनल रिलेशन पर भी लागू होती है। किसी भी रिलेशन को सही तरीके से मेंटेन करने के लिए हमें एक डिस्टेंस बनाकर चलना बहुत ज़रूरी है। ये ठीक वैसा ही है जैसे अगर हमें किसी इंसान से बात करनी है और हम उसके बिल्कुल करीब आकर बात करें तो ये हम दोनों के लिए परेशानी खड़ी कर सकती है। जो पेरेंट्स बच्चों को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हैं या उन्हें बहुत ज़्यादा डांटते हैं, वो बच्चों को और पेरेंट्स के बीच एक तरह का मेंटल डिस्टेंस पैदा हो जाता है। जब ऐसा होता है तो वो बच्चा अपने पेरेंट्स से किसी भी बात के बारे में उनका ओपिनियन लेना ठीक नहीं समझता है और पेरेंट्स भी उस बच्चे की ठीक तरह से हेल्प नहीं कर पाते हैं। लेखक आगे कहते हैं कि किसी भी इंसान को जब जितनी ज़रूरत हो हमें उसकी उतनी ही मदद करनी चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा की गई मदद का कोई मोल नहीं रह जाता है और उसका उस इंसान की लाइफ पर गलत अफेक्ट भी पड़ता है। लेखक हमें ये भी बताते हैं कि जो इंसान अपनी लाइफ में आने वाले चैलेंजेस को फेस नहीं करता है, वो उन्हें अवॉइड करने की कोशिश करता है। ऐसा बिहेवियर उन लोगों का होता है जिनको उनके बचपन में छोटी सी छोटी मुसीबतों का भी सामना नहीं करने दिया हो। दोस्तों, आपने भी कभी ये अनुभव तो किया ही होगा कि बचपन में हमारे सपने ऐसे होते हैं जिनको हम अपनी मर्जी से पूरा नहीं कर पाते हैं। ठीक इसी तरह बड़े होने पर इलेवेंथ या ट्वेल्थ में जब सब्जेक्ट चूज़ करने की बारी आती है, तब कई बच्चों के पेरेंट्स उन पर अपनी मर्जी थोप देते हैं। पेरेंट्स का ऐसा करना बच्चों के अधिकार क्षेत्र में ज़बरदस्ती से अपना हक जमाने जैसा हो जाता है। सुनने में ये बात बड़ी कड़वी लगती है, पर जो इंसान दूसरों के बताई राह पर चलकर उसके एक्सपेक्टेशन पूरे करने की कोशिश करता है, वो अपनी पूरी लाइफ सिर्फ स्ट्रगल करने में ही बिता देता है। लेखक ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि जब हम दूसरों की दी हुई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और उनके एक्सपेक्टेशन को पूरा करने के लिए खुद से कुछ इम्पॉसिबल प्रॉमिसेस कर लेते हैं, तो हमारे उस रिस्पॉन्सिबिलिटी और एक्सपेक्टेशन के पूरा न होने पर हम लोगों का विश्वास खो देते हैं। यहीं से लाइफ की रियल स्ट्रगल शुरू हो जाती है, क्योंकि इसकी वजह से हमारे रिलेशन में दरार आना शुरू हो जाती है। लेखक बार बार हमसे यही कहते हैं कि दूसरों की नज़रों में अच्छा बनने के लिए उनका कहा करते रहना खुद को दुखी करने वाली बात होती है। हमारे ना कहने पर यदि कोई हमसे नाराज़ होता है या हमें नापसंद करने लगता है तो ये उसकी मर्ज़ी है। इस बात को लेकर हमें ज़रा भी परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि कौन हमें पसंद करेगा और कौन नहीं, ये डिसाइड करना हमारे हाथ में नहीं है। वैसे ये पूरी दुनिया के इंसानों की टेंडेंसी होती है कि वे किसी की नज़रों में नापसंद होना पसंद नहीं करते हैं। इसे हम यूनिवर्सल डिज़ायर कह सकते हैं। पर किसी की नज़रों में पसंद नापसंद होने की चिंता करने से हम अपनी खुद की फ्रीडम खो देते हैं। हम वो ही करते हैं जो दूसरे हमसे करवाना चाहते हैं। ये ठीक उसी तरह है जैसे कि पत्थर का चट्टान से टूटकर नीचे गिरना और तब तक गिरते रहना जब तक उस पर लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बना रहे। जब हम दूसरों के एक्सपेक्टेशन को पूरा करने के लिए जीने लगते हैं तो हमारी हालत भी चट्टान के पत्थर की तरह होती है। हम अपनी मर्जी से चलने को तो आज़ाद होते हैं, लेकिन उस आज़ादी में हमारी अपनी मर्जी नहीं होती है। अब अगर ये कहा जाए कि लोग अगर आपको नापसंद करते हैं तो उसमें ही आपकी आज़ादी है, अरे हंसने वाली बात नहीं है ये। लोग हमें नापसंद इसलिए करते हैं क्योंकि हम उनके एक्सपेक्टेशन को फुलफिल नहीं करते हैं, और इसका मतलब ये होता है कि हम वो करते हैं जो हमें पसंद है। ये एक तरह की करेज है जो हमें खुश रहने के लिए कल्टीवेट करने की ज़रूरत है। ये मुश्किल ज़रूर है पर नामुमकिन नहीं है। इस दुनिया में वही लोग ज़्यादा खुश रह पाते हैं जो किसी की नज़रों में नापसंद होने की परवाह नहीं करते हैं। अब तक हमने इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में एक दूसरे के टास्क को सेपरेट करने की बात जानी। कुछ लोगों को ये लग सकता है कि ऐसा करके उनके संबंधों में दूरियां बढ़ जाएंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेखक कहते हैं कि एक दूसरे के टास्क को सेपरेट करने का मतलब किसी भी इंडिविजुअल को इग्नोर या अवॉइड करना नहीं है। लोग अक्सर ये मानते हैं कि हमारा शरीर, दिमाग, मन, हमारे इमोशंस, हमारा कॉन्शियस और अनकॉन्शियस माइंड एक दूसरे से अलग हैं और एक सेपरेट यूनिट की तरह काम करते हैं। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि सही में यदि ऐसा हो तो इंसान के सोचने, समझने और काम करने के तरीकों में काफ़ी उलझन हो जाती। एक इंसान अपने आप में संपूर्ण होता है और उसका शरीर, मन, दिमाग, इमोशन आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो किसी बात का डर या टेंशन होने पर मन के साथ साथ हमारा शरीर कोई रिएक्शन नहीं देता। इंसान की इस खूबी को लेखक होलिज्म कहते हैं। मतलब शारीरिक और मानसिक रूप से अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड होने के बावजूद इंसान के कोई भी काम करने या कोई भी डिसीजन लेने के लिए उसके पूरी तरह से शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ होने की ज़रूरत होती है। हमारे इंटरपर्सनल रिलेशंस की वजह से हमें खुशी भी मिल सकती है और दुख भी, इसलिए इसे हमें बहुत अच्छी तरह से मेंटेन करके चलना ज़रूरी हो जाता है। क्या केवल अपने बारे में सोचना बुरा है? दोस्तों, हमने पिछले कुछ एपिसोड्स में सेल्फ सेंट्रिक होने के बारे में कुछ बातें की थी। यूजुअली किसी भी इंसान के सेल्फ सेंट्रिक होने का मतलब इस तरह लिया जाता है कि वो दूसरों के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचता है, उसे सोसाइटी की कोई परवाह नहीं होती है और वो अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी कर सकता है। ऐसे इंसान समूह में जो डिसीजन लिए जाते हैं वो अक्सर उसके अगेंस्ट होते हैं। ये एक सामान्य धारणा है कि सेल्फ सेंट्रिक होने की, लेकिन लेखक इस बात पर पूरी तरह सहमत नहीं होते हैं। और Adlerian philosophy के आधार पर लेखक ये कहते हैं कि जो लोग अपनी ज़िंदगी के टास्क्स को सेपरेट नहीं कर पाते हैं और जिनको रिकग्निशन की भूख एक हद से ज़्यादा होती है, ऐसे लोग सही मायनों में सेल्फ सेंट्रिक कहलाते हैं। उनका जो भी बिहेवियर सोसाइटी और उनके आसपास के लोगों के साथ होता है वो इसी वजह से होता है। उनका ध्यान हमेशा इसी बात पर होता है कि लोग उनकी बातों पर कितना अटेंशन देते हैं या फिर दूसरे लोग उनको लेकर कितने ज़्यादा जजमेंटल हैं। इसी बात को लेकर वे खुद के बारे में बहुत ही ज़्यादा कंसर्न रहते हैं और इसी बारे में सोचते रहते हैं कि दूसरे लोग उन्हें कैसे देखते हैं और उनके बारे में क्या सोचते हैं। वे इस बात को बिल्कुल भी इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं कि वे खुद दूसरों के बारे में क्या सोचते हैं। यही नज़रिया लोगों को सेल्फ सेंट्रिक बनाता है। लेखक कहते हैं कि अगर हम सेल्फ सेंट्रिक हैं तो हमें इस बात पर ध्यान देना होगा कि हम दूसरों के बारे में भी सोच सकें। सेल्फ सेंट्रिक होने का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि हमारे इंटरपर्सनल रिलेशंस बड़ी आसानी से बिखर कर टूट जाते हैं। सेल्फ सेंट्रिक होने से हमारी दूसरे लोगों से ये एक्सपेक्टेशन बहुत ही ज़्यादा होती है कि वे हमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दें, वे हमारे लिए कुछ ऐसा करें जिससे हम फ़ायदा हो। और जब ये एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं होती है तो हम ये सोचने लगते हैं कि हमें इग्नोर किया जा रहा है, लोग हमें पसंद नहीं करते हैं, फिर हम ऐसे लोगों को अपना दुश्मन समझने लगते हैं। ये सब बातें हमारे मन में नेगेटिव फीलिंग पैदा करती हैं। हर कोई इंसान इस दुनिया में खुद को इम्पोर्टेंट समझता है और बेशक ऐसा समझने में कोई बुरी बात भी नहीं है। अपनी अपनी ज़िंदगी में हर किसी का अपना एक इम्पोर्टेंस होता है। ये तो केवल देखने का फ़र्क होता है कि हम कैसे दूसरों को देखते हैं और दूसरे कैसे हमें देखते हैं।
आपने ग्लोब तो देखा ही होगा, जिस तरह ग्लोब पूरी दुनिया का नक्शा बताता है और हमारे उसे देखने पर हर एक देश किसी न किसी एंगल से ग्लोब के सेंटर में नजर आता है, ठीक वही बात हमारे साथ होती है। कहने का मतलब ये है कि हर कोई हर वक्त हर जगह अलग अलग सिचुएशन में सेंटर पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन नहीं हो सकता है। हम हमेशा किसी की भी नज़रों में इम्पोर्टेंट इंसान नहीं हो सकते हैं। इस बात को एक और जनरल लाइफ के उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। जब कोई इंसान रिटायरमेंट की एज में पहुंच जाता है और काम करना बंद कर देता है, तो उसी वक्त से जहाँ जहाँ उसके काम को लेकर उसकी इम्पोर्टेंस होती थी वो ख़त्म हो जाती है। वो इम्पोर्टेंट इंसान से एक ऑर्डिनरी इंसान बन जाता है। और जब कोई भी इंसान इस फैक्ट को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है तो उसके मन में फीलिंग ऑफ डिसलाइक पैदा होना शुरू हो जाती है। यही कारण है कि अक्सर रिटायर्ड लोग अगर फिर से अपना अलग सर्कल नहीं बनाते हैं तो वो बड़ी जल्दी ही डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। हम इंसानों को सोशल एनिमल ऐसे ही नहीं कहा जाता है। हमारा कोई भी काम हमारे आसपास के लोगों और हमारी सोसाइटी से कनेक्टेड होता है। आप यहाँ पर ये तर्क दे सकते हैं कि अगर कोई इंसान का दुनिया में कोई नहीं है और वो अकेला ही खुद की कंपनी एंजॉय करता है तो उसे किसी भी सोसाइटी की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, इंसान अकेले भले ही रह ले, लेकिन कहीं ना कहीं किसी न किसी वजह से वो सोसाइटी से कनेक्टेड तो होता ही है। उसके घर में खाने पीने का जो सामान आता है, पर्सनल केयर के लिए वो जो प्रोडक्ट उपयोग करता है, उसके ज़रिए ही वो सोसाइटी के कनेक्शन में रहता है। अकेले जीते हुए भी उसे दूसरे लोगों की ज़रूरत पड़ती है। यही वजह है कि लेखक हमारे इंटरपर्सनल रिलेशंस को हर रोज़ मजबूत बनाते रहने को कहते हैं। आप सुन रहे हैं the courage to be disliked किताब की बुक समरी कुकू एफएम पर। यह एपिसोड यहाँ ख़त्म होता है। हम मिलते हैं अगले एपिसोड में हमारी ज़िंदगी की एक और रिलेशनशिप को लेकर, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रिलेशन। दोस्तों, क्या आपने कभी वर्टिकल रिलेशनशिप के बारे में सुना है? अगर नहीं भी सुना है तो कोई बात नहीं, हम आगे अपने रिलेशन को लेकर इसी बारे में थोड़ी बहुत और बातें करने वाले हैं। सर्कस तो कभी ना कभी आपने देखा ही होगा, अगर नहीं देखा है तो इस बारे में थोड़ा बहुत तो जानते ही होंगे कि कैसे किसी जानवर को किसी काम को करने के लिए ट्रेन किया जाता है। उसे ट्रेन करने के लिए ट्रेनर दो तरीके अपना सकता है। एक ये कि वो उसे जोर ज़बरदस्ती और मार का डर दिखाकर कुछ सिखाए, और दूसरा ये कि उसे प्यार से भला फुसलाकर कुछ सिखाए और उसके एक स्टेप्स सक्सेस पर उसे कुछ अच्छा खाने को दे, ताकि वो ये समझ सके कि ऐसा करने पर मुझे खाना मिलेगा। दोनों तरीके अपनी जगह सही भी हो सकते हैं और गलत भी, लेकिन सही तरीका होने की संभावना दूसरे वाले तरीके में ज़्यादा होती है क्योंकि वो पॉजिटिव तरीका होता है। आप सोच रहे होंगे अब जानवरों को ट्रेनिंग देने और वर्टिकल रिलेशन का आपस में क्या संबंध है।
संबंध तो ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन इसे समझने के लिए इस उदाहरण का यहाँ होना बहुत ज़रूरी है। जानवर और इंसानों के बीच किसी भी वजह से जो भी जुड़ाव होता है वो केवल वर्टिकल ही होता है, क्योंकि इंसान हमेशा किसी भी जानवर की तुलना में सुपीरियर होता है। जहाँ बात सुपीरियर और इंफीरियर होने की आती है, वो रिलेशन या वो जुड़ाव वर्टिकल रिलेशनशिप कहलाता है। दुख की बात तो ये है कि हम अपनी लाइफ में कभी न कभी वर्टिकल रिलेशनशिप का सहारा लेते हैं। ऐसा अक्सर पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप में देखने को मिलता है। यहाँ लेखक के कहने का आशय किसी का दिल दुखाना नहीं है, लेकिन अनकॉन्शियसली कई बार हम अपने बच्चों या अपने से उम्र में छोटे लोगों के साथ वर्टिकल रिलेशनशिप क्रिएट कर लेते हैं। चलिए इसे भी एक उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। जब कोई बच्चा घर के किसी काम में अपनी माँ की छोटी सी भी मदद कर देता है तो माँ उसे अप्रिशिएट कर अक्सर कह देती है कि तूने बहुत अच्छा काम किया है। लेकिन ज़रा सोचिए, अगर उस बच्चे की जगह उसका हस्बैंड उसकी कोई छोटी सी मदद कर देता है तो क्या वो बच्चे को कही वही बात अपने हस्बैंड को कहेगी? ज़्यादातर किस्सों में जवाब ना ही होगा और इसका कारण वर्टिकल रिलेशनशिप है। बच्चा माँ से उम्र में कम होने की वजह से अनुभवी नहीं होता है और माँ अपने अनुभवों के आधार पर बच्चे से सुपीरियर होती है। इसी वजह से वो उसे बड़ी आसानी से अप्रिशिएट कर सकती है। हस्बैंड वाले केस में वो उसे थैंक यू या आई लव यू के अलावा कुछ नहीं कहेगी। बात बड़ी कड़वी है लेकिन सच्ची है। किसी को भी किसी भी काम के लिए अप्रिशिएट करना एक जजमेंटल प्रोसेस होता है, जिसमें किसी भी इंसान को उसकी एबिलिटी के आधार पर उसे जज किया जाता है। दूसरे और बड़े आसान शब्दों में कहें तो ये अपने से कम एबिलिटी रखने वाले किसी इंसान को मैनिपुलेट करने का सबसे आसान तरीका है। एक और उदाहरण देखते हैं। ऐसा अक्सर पाया जाता है कि जो महिलाएं जॉब नहीं करती हैं और केवल घर ही संभालती हैं, उनकी वैल्यू जॉब करने वाली महिलाओं और पुरुषों से कम देखी जाती है। हर तीसरे घर में जब हस्बैंड वाइफ के बीच किसी बात को लेकर कोई छोटा मोटा झगड़ा हो जाता है तो ये सेंटेंस उसकी वाइफ को सुनने को मिलता ही है कि तुम आखिर करती ही क्या हो, पैसा कमाने के लिए घर से बाहर निकलो तो पता चले कि कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। अगर वही महिला कोई अच्छा काम कर दे तो भी उसे या तो सुनना ही पड़ता है कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, घर में फालतू ही तो बैठी रहती हो। हस्बैंड और वाइफ के रिलेशन में ऐसे संवाद इसलिए जन्म लेते हैं क्योंकि उनका रिलेशन कहीं ना कहीं वर्टिकल रिलेशन की तरफ जा रहा होता है। अब ये जानकर यहाँ सवाल ये खड़ा हो सकता है कि क्या किसी अच्छे काम के लिए किसी को अप्रिशिएट नहीं किया जाना चाहिए? जवाब है बिल्कुल किया जाना चाहिए, लेकिन वहाँ सब बराबर है लेकिन एक से नहीं है वाला फॉर्मूला यूज़ करना ज़रूरी है। इस फॉर्मूला को दूसरे शब्दों में हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप कह सकते हैं। हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप में कोई सुपीरियर नहीं होता है और कोई भी इंफीरियर नहीं होता है। सब बराबर होते हैं लेकिन एक से नहीं होते हैं।
सबकी काम करने की एबिलिटी अलग अलग होती है और उनको उनकी एबिलिटी के आधार पर इस तरह की रिलेशनशिप में जज नहीं किया जाता है। जब हमारे आपसी संबंध हॉरिजॉन्टल रिलेशन की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं तो हमारे मन में इग्नोरेंस या डिसलाइक होने का डर नहीं रह जाता है। लेखक आगे बताते हैं कि हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप में अप्रिसिएशन की जगह एनकरेजमेंट ले लेती है। यहाँ हर किसी के अपने अपने टास्क्स के सेपरेशन का बड़ा महत्व होता है। यदि कोई किसी काम को नहीं कर पा रहा है तो इसका मतलब हमेशा ये नहीं होता है कि उस काम को करने की उसकी एबिलिटी नहीं है। कई बार एबिलिटी होने पर करेज यानी साहस का अभाव होने पर भी कोई इंसान किसी काम को नहीं कर पाता है। उसे थोड़ा सा एनकरेजमेंट मिल जाने पर वो उस काम को बड़ी आसानी से कर सकता है। हॉरिजॉन्टल रिलेशन का यही फ़ायदा होता है क्योंकि यहाँ किसी से किसी भी तरह के अप्रिसिएशन की उम्मीद नहीं होती है। इस तरह की कोई भी उम्मीद होने का मतलब सिर्फ यही होता है कि हम दूसरों के मापदंड के आधार पर अपनी ज़िंदगी जीना चाहते हैं। दोस्तों, अप्रिसिएशन और ग्रैटिट्यूड हमारी ज़िंदगी के दो ऐसे इम्पोर्टेंट शब्द हैं जिसके आधार पर हम ये बड़ी आसानी से जान सकते हैं कि हमारा किसी के साथ वर्टिकल रिलेशन है या हॉरिजॉन्टल। जब कोई किसी काम के लिए हमें अप्रिशिएट करता है तो हमारे लिए उस अप्रिसिएशन को एक्सेप्ट कर लेने के अलावा कोई और रास्ता नहीं रहता है और इस तरह से हम किसी की नज़रों में जजमेंटल हो जाते हैं। दूसरी तरफ कोई जब हमें किसी काम के लिए थैंक यू कहता है तो ये साइन ऑफ ग्रैटिट्यूड होता है। दूसरे शब्दों में हमारा किसी के लिए किसी काम में कंट्रीब्यूशन करने का एहसास दिलाने वाली फीलिंग होती है। ग्रैटिट्यूड वाली फीलिंग से हमारा इम्पोर्टेंस झलकता है। इससे हमें हमारी वैल्यू का पता चलता है। किसी की नज़रों में अच्छा होने की फीलिंग होना और किसी के लिए उपयोगी होना दोनों तरह की फीलिंग में बहुत बड़ा अंतर होता है। ये अंतर ही हमें जजमेंटल होने से बचाता है। आपने लेखक की कही बात अब तक ध्यान से सुनी होगी तो मेरी तरह आपके मन में भी ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि यदि हॉरिजॉन्टल रिलेशंस में एक दूसरे के लिए यूज़फुल होकर अपनी वैल्यू को बढ़ाना है तो उन लोगों का क्या जो उम्र में उस दौर से गुजर रहे होते हैं जहां वे किसी के लिए यूज़फुल न होकर केवल उन पर ही डिपेंडेंट रहते हैं। उदाहरण के लिए घर में बीमारी की हालत में बेड रेस्ट पर पड़े हुए हमारे पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स। यहाँ लेखक इन सवालों के जवाब देते हुए कहते हैं कि किसी भी चीज़ की वैल्यू तब तक ही होती है जब तक वो हमारे यूज़ में होती है। टीवी, एसी या फ्रिज अगर बिगड़ जाता है तो या तो हम उसे रिपेयर करवा लेते हैं या नया खरीद लाते हैं, लेकिन किसी भी रिलेशन में ऐसा नहीं होता है क्योंकि रिलेशंस एक्सचेंजेबल नहीं होते हैं। यदि कोई इंसान किसी वजह से किसी के लिए यूज़फुल नहीं भी है तो उसका होना ही परिवार वालों के लिए सबसे बड़ी हिम्मत होती है। उसकी प्रेजेंस ही दूसरों को करेज देती है। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि हॉरिजॉन्टल रिलेशन में हमेशा दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन हो।
लेखक कहते हैं कि हर इंसान की खुद की एक वैल्यू होती है, उसका खुद का एक सेल्फ रिस्पेक्ट होता है। इंसान को कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि किसी की ज़िंदगी में उसकी कोई वैल्यू नहीं है या वो किसी के कोई काम नहीं आ सकता है। जब हम हमारी लाइफ के किसी भी एक रिलेशन को हॉरिजॉन्टल रिलेशन में बदलने में कामयाब हो जाते हैं तो हमारे बाकी के सारे रिलेशन भी हॉरिजॉन्टल रिलेशन में बदलने लगते हैं। एक बार ट्राई कर लेना कोई घाटे का सौदा तो नहीं है। इस Adlerian philosophy को एक बार अपनी ज़िंदगी में उतार कर देखिए। मुझे इसका फ़ायदा हुआ है तो आपको भी ज़रूर होगा। उम्मीद है आपको ये बुक समरी पसंद आ रही होगी। अपने कमेंट्स देकर ज़रूर बताएं। तीन बातें। कई बार हम इतने सेल्फ कॉन्शियस हो जाते हैं कि खुद के अंदर ही दूसरों को लेकर एक डर पैदा कर लेते हैं। ये डर किसी भी तरह का हो सकता है और किसी भी उम्र के इंसान को हो सकता है। इस तरह का डर बच्चों को कम ही सताता है क्योंकि सेल्फ कॉन्शियस की फीलिंग एक उम्र बीत जाने के बाद ही होना शुरू होती है। ये जो डर होता है ये अक्सर नए लोगों से मिलने को लेकर होता है। जो लोग बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस होते हैं वे दूसरों से मिलने से पहले या किसी मीटिंग में बोलने से पहले ये सोचते हैं कि कहीं लोग उनका मजाक ना बना दे। कई लोग अपनी ज़िंदगी में केवल इसी एक वजह से इग्नोरेंस का शिकार होते हैं और ये महसूस करने लगते हैं कि लोग उन्हें नापसंद करते हैं, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं होता है। लेखक कहते हैं कि जो लोग बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस होते हैं उसकी वजह से उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस कम होता है। जब इंसान को खुद पर ही विश्वास नहीं होता है तो दूसरे लोग क्यों उस पर विश्वास करेंगे या क्यों उसे एक्सेप्ट करेंगे। इस तरह का डर लोगों के बीच जाने से ही होता है। बाकी तो ये आपने भी महसूस किया होगा कि जब हम अकेले अपने रूम में होते हैं जहां हमें ऑब्जर्व करने वाला कोई नहीं होता है तो हम कितनी फ्रीडम महसूस करते हैं। हम खुद को राजा समझते हैं, लेकिन ऐसी फीलिंग अक्सर तब नहीं आती है जब हम लोगों के बीच होते हैं। लेखक बताते हैं कि अगर हम भी इस तरह की परेशानी से लड़ रहे हैं तो इससे बाहर निकलने का रास्ता है। इसके लिए हमें तीन बातों पर फोकस करने की ज़रूरत होगी। पहली, सेल्फ एक्सेप्टेंस यानी खुद पर भरोसा या खुद को स्वीकार करना। दूसरी, दूसरों पर विश्वास करना और तीसरी, दूसरों की मदद को हमेशा तैयार रहना। सेल्फ एक्सेप्टेंस के बारे में खुलकर बात करें तो इसका मतलब रियलिटी को खुले दिल से स्वीकार करना होता है। इसे एक उदाहरण से समझते हैं। जब कोई स्टूडेंट किसी एग्ज़ाम में साठ प्रतिशत स्कोर करता है और वो ये एक्सेप्ट कर कुछ इस तरह सोचता है कि मैं इससे ज़्यादा स्कोर कैसे कर सकता हूँ, तो ये सेल्फ एक्सेप्टेंस है। उस स्टूडेंट को अपनी लिमिटेशन पता है और वो उससे बाहर निकलना चाहता है। इस समरी ऑडियो बुक को सुन रहे जो लोग अभी स्टूडेंट लाइफ में हैं, वो ये सुन सोच रहे होंगे कि एग्ज़ाम में कम स्कोर करना निराशाजनक बात नहीं है क्या? कम स्कोर कर रियलिटी को एक्सेप्ट करने के बाद भी पॉजिटिव कैसे रहा जा सकता है?
लेखक यहाँ कहते हैं कि इस दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं है और जो परफेक्ट होने का दावा करता है वो खुद से और लोगों से झूठ बोल रहा होता है। इसलिए ज़िंदगी में कम एबिलिटी होने पर भी हमें निराश नहीं होना चाहिए। अगर हम खुद को इम्प्रूव करने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं तो हम सही रास्ते पर जा रहे हैं। सेल्फ एक्सेप्टेशन का यहाँ ये मतलब भी होता है कि जो कुछ बदलना हमारे हाथ में नहीं है, उसे हमें बदलने की कोशिश करने में अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करनी चाहिए और जो कुछ हम बदल सकते हैं, उसके लिए हमें प्रयास करते रहना चाहिए। हमें ये बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि किसी भी इंसान के पास एबिलिटी की कमी नहीं होती है। कमी होती है तो केवल हिम्मत की, करेज की। दूसरी बात लेखक ने जो बताई है वो है दूसरों पर विश्वास करना। इस बारे में और ज़्यादा जानते हुए हमें पहले विश्वास के बारे में थोड़ी खुलकर बात करनी होगी। विश्वास को लेकर अंग्रेजी में दो शब्द हैं, कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट। दोनों ही शब्द विश्वास से जुड़े हुए हैं, लेकिन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ट्रस्ट वाला विश्वास किसी के साथ भी कुछ कंडीशंस के साथ आता है। ये एक तरह की क्रेडिट होती है। एक उदाहरण लेते हैं। जब हम बैंक से लोन लेने जाते हैं तो बैंक हमसे कुछ सिक्योरिटी मांगता है, जिसकी मार्केट वैल्यू के आधार पर हमें उतना ही लोन मिलता है, ताकि हम उस लोन का पैसा वापस लौटा सके। ट्रस्ट कुछ इसी तरह का होता है, लेकिन हमारे इंटरपर्सनल रिलेशंस ट्रस्ट पर नहीं, बल्कि कॉन्फिडेंस पर डिपेंड होते हैं। है ना ये कुछ अजीब सी बात? Adlerian psychology के अनुसार किसी पर भी बिना किसी शर्त या कंडीशन के विश्वास करना कॉन्फिडेंस कहलाता है। बिना किसी शर्त के किसी पर विश्वास कर लेने से कई बार ये हो सकता है कि हमें धोखा हो या कोई हमारे विश्वास का फ़ायदा उठा ले। ऐसा होना पॉसिबल है, लेकिन ये सारी बातें इमोशन से जुड़ी हुई होती हैं। अगर हम किसी पर बिना शर्त के विश्वास करने लगते हैं तो वो दूसरों को हमारी आंखों में दिखाई देता है, इसलिए हमारे इस विश्वास को कोई धोखा नहीं दे सकता है। वैसे भी हमारे किसी पर विश्वास करने से वो इंसान हमें धोखा दे सकता है या नहीं, ये सोचना हमारा काम नहीं है। याद कीजिए ज़रा सेपरेशन ऑफ टास्क वाली बात, हमारा काम केवल हमारे टास्क के बारे में सोचना है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि हर किसी पर बिना किसी शर्त और कंडीशन के विश्वास करना प्रैक्टिकल वे से पॉसिबल नहीं है। तो क्या Adlerian psychology की ये बात सही नहीं है? लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। साइकोलॉजी ये कहती है कि हमें सभी पर अनकंडीशनल विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है। हमें जिन लोगों के साथ इंटरपर्सनल रिलेशनशिप बेटर बनानी होती है, हमें केवल उन्हीं लोगों के साथ ऐसा करना चाहिए। जहां अनकंडीशनल कॉन्फिडेंस होता है वहां डाउट होने की संभावना नहीं होती है। अगर डाउट होता है तो इसका मतलब ये होता है कि हम किसी के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशन बनाने में कभी भी सफल नहीं हो सकते हैं। हमारी लाइफ में अक्सर हमारा सामना कुछ ऐसी सिचुएशन से होता रहता है जिसे लेकर कभी-कभी हम अपसेट हो जाते हैं।
सेल्फ एक्सेप्टेंस होने के बावजूद हम खुद ऐसी सिचुएशन में दुखी हो जाते हैं। लेखक ऐसी सिचुएशन से निपटने का तरीका बताते हुए कहते हैं कि हमें ऐसी सिचुएशन में शांत रहने की कोशिश करना चाहिए। ऐसा करना दूसरों के लिए सैक्रिफाइस करना हो सकता है, पर हम ऐसा कर खुद दुखी होने से बच सकते हैं। इसे एक उदाहरण से समझते हैं। अक्सर घरों में ये होता है कि डिनर कर लेने के बाद बच्चे अपने अपने कामों में मस्त हो जाते हैं। हस्बैंड सोफे पर बैठकर टीवी देखने लगते हैं और वाइफ जो है वो सबके जूठे बर्तन उठाने में और रसोई के दूसरे छोटे मोटे काम करने में बिजी हो जाती है। ऐसी सिचुएशन में वाइफ के मन में ये सवाल आना नॉर्मल सी बात है कि कोई मेरी मदद क्यों नहीं करता है, क्यों मुझे ही ये सब काम अकेले करना पड़ता है। इस पर सारा काम करने के बावजूद घर का कोई भी मेंबर मुझे थैंक यू तक नहीं कहता है। इस तरह की सोच किसी भी इंसान के मन को दुखी कर सकती है और फैमिली मेंबर की तरफ एक तरह की नेगेटिव फीलिंग भी पैदा कर सकती है। पर इसे अगर इस तरह से सोचा जाए कि मैं अपने परिवार के लिए और क्या कर सकती हूँ, तो इस तरह के विचार मेंटल पीस देने का काम करेगा और ऐसी सोच से पॉजिटिव एनर्जी पैदा होगी। ऐसी सोच एक बार डेवलप हो जाने पर इसका असर हमारे काम पर भी दिखाई देना शुरू हो जाती है। अपने काम के लिए स्पिरिट देखकर दूसरे लोग भी मदद करने को खुद ही आगे आने लगते हैं। ये आसमानी जैसा तरीका है। अच्छा बुरा और पसंद नापसंद। दोस्तों, अब तक सुनी हुई बातें कुछ अजीब सी लग सकती हैं, पर ये सब साइकोलॉजिकल प्रूफ बातें हैं। भले ही ये सारी बातें हमारी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना मुश्किल लगे, लेकिन इसका असर हमारी ज़िंदगी में ज़रूर होता है। ये बात सच है कि इस दुनिया में हर कोई अच्छा नहीं होता है और ये बात भी उतनी ही सच है कि दुनिया में हर कोई बुरा भी नहीं होता है। हमारी ज़िंदगी में मिले एक दो ख़राब एक्सपीरियंस से किसी पर भी विश्वास न करना हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल हो सकती है। लेखक कहते हैं कि मान लीजिए दस लोगों के ग्रुप में से एक इंसान आपको पसंद नहीं करता है और आपको क्रिटिसाइज़ करता है, तो आप भी उसे पसंद नहीं करेंगे। अगर उस ग्रुप में से दो लोग आपको पसंद करते हैं और आपको फॉलो करते हैं, तो हो सकता है कि आपकी उन दोनों के साथ दोस्ती हो सकती है। उस ग्रुप में से बाकी के सात लोगों ने ना तो आपको पसंद करते हैं और ना ही आपको नापसंद करते हैं। तो अब आप बताइए कि उनमें से आप किन लोगों पर अपना अटेंशन देंगे? वो जो आपको नापसंद करता है उस पर, या वो जो आपको पसंद करते हैं, या फिर वे जो न तो आपको पसंद करते हैं और ना ही नापसंद। हमारे इन्हीं जवाब के आधार पर यह डिसाइड होता है कि हम अपनी ज़िंदगी को किस तरह से देखते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो इंसान केवल ख़राब इंसान या ख़राब इंसिडेंट पर फोकस करते हैं, उनकी ज़िंदगी में दूसरों के लिए कोई हार्मनी नहीं होती है। मतलब वे दूसरे लोगों के साथ बिल्कुल भी एडजस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। लेखक यहाँ हमारे इंटरपर्सनल रिलेशन को लेकर एक और इम्पॉर्टेंट बात करते हैं। वे कहते हैं कि दुनिया में कुछ इंसान ऐसे भी होते हैं जो अपने काम के लिए बाकी सारी बातों को इग्नोर करते हैं। यहाँ तक कि वे अपने रिलेशन को भी इग्नोर करने से पीछे नहीं हटते हैं।
ऐसे लोग ज़्यादातर वो लोग होते हैं जो वर्कहॉलिक होते हैं। किसी की ज़िंदगी में कोई भी काम किसी भी रिश्ते से बढ़कर ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होता है, पर जब कोई अपने काम को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देने लगता है तो इस बात की पूरी संभावना बनी रहती है कि ज़िंदगी में उस इंसान को बार बार इग्नोरेंस और नापसंद होने का सामना करना पड़ सकता है। आजकल हम अपने आसपास रिटायरमेंट लाइफ जी रहे ओल्ड एज लोगों पर नज़र डालें तो हमें बहुत से ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनको अपने बच्चों से शिकायत रहती है और उनके बच्चे उनसे अलग रहते हैं या फिर साथ रहने के बावजूद भी उनकी केयर नहीं करते हैं। इस तरह किसी की भी ज़िंदगी में जब इंटरपर्सनल रिलेशन को लेकर इश्यूज खड़े होते हैं तो वो ज़िंदगी के हार्मनी की कमी होने के कारण ही होते हैं। किसी के साथ ये सब होने का एक कारण उस इंसान का वर्कहॉलिक होना भी हो सकता है। लेखक इसलिए बार बार हमें ये कहते हैं कि हमारी लाइफ की ज़्यादातर प्रॉब्लम्स हमारी कॉम्प्लिकेटेड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की वजह से ही पैदा होती हैं। इसी वजह से हमें लोगों के बीच रहते हुए भी इग्नोर किए जाने की फीलिंग आती है या ऐसा लगता है कि लोग हमें पसंद नहीं करते हैं। कई बार हमारे मन में ये फीलिंग आती है कि हम लोगों के बीच कुछ स्पेशल नज़र आए और इसके लिए हम प्रयास भी करते हैं, लेकिन जैसे कि लेखक ने पहले ही बताया है कि कोई भी इंसान हर समय सेंटर पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन नहीं हो सकता है, तो जब हमारे ये एक्सपेक्टेशन पूरे नहीं होते हैं तो हमें दुख होता है और हम खुद में ही कमियां खोजने लग जाते हैं, खुद को ही क्रिटिसाइज करने लग जाते हैं। इसलिए लेखक की सलाह तो ये ही है, एक खुशनुमा और जॉयफुल लाइफ जीने के लिए स्पेशल बनने की नहीं बल्कि एक सामान्य इंसान बने रहने की ज़्यादा ज़रूरत है। बहुत से लोग कुछ अचीव कर लेने के बाद बहुत बदल जाते हैं, उनमें घमंड आ जाता है, लेकिन इससे क्या होता है? क्या लोग उनकी पूजा करने लगते हैं? बिल्कुल भी नहीं। वे उल्टा उनसे दूर होते जाते हैं और धीरे धीरे ऐसे लोग अकेले पड़ जाते हैं। बुरे वक्त में भी कोई उनका साथ नहीं देता है। पैसा, पावर और शोहरत कभी भी इमोशनल सपोर्ट नहीं दे सकते हैं। इमोशनल सपोर्ट पाने के लिए हमें अपने इंटरपर्सनल रिलेशंस अच्छे बनाकर रखना बहुत ज़रूरी है। इसका मतलब ये नहीं है कि पैसा और पावर बुरी चीज़ है। लेखक का कहना का मतलब यहाँ सिर्फ इतना ही है कि पैसा और पावर पा लेने के बाद भी हमें सामान्य इंसान की तरह बने रहना चाहिए। राजा होकर भी ऋषि जैसी सोच रखने में ही जिंदगी की असली खुशी का राज समाया हुआ है। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी छोटे छोटे पलों से बनी हुई है। ये पल वक्त बीतने के साथ साथ पल पल गुजरते रहते हैं। अगर आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है तो निराश मत होइए, क्योंकि ये पल भी बीत जाएंगे और फ्यूचर में सब अच्छा ही होगा। ज़िंदगी में कुछ खो देने से सारी ज़िंदगी ही बर्बाद नहीं हो जाती है। ज़िंदगी के कुछ पल भले ही बर्बाद हो सकते हैं, सारी ज़िंदगी नहीं। थोड़ा समय गुजर जाने दीजिए और आप देखेंगे कि नए पल नई खुशखबरी लेकर आएंगे। कभी भी सर्दी का मौसम नहीं बना रहता, बल्कि गर्मी और बसंत भी आते हैं।
इसलिए हमें हर मौसम में खुश रहना सीख जाना चाहिए, तभी हम किसी की नज़रों में नापसंद होने की परवाह किए बिना सुखी जीवन जी सकते हैं। आप सुन रहे हैं the courage to be disliked की बुक समरी, जिसे लिखा है आशीष दलाल ने और आवाज़ दी है आपकी दोस्त रेणुका ने। इस बुक की कुछ और जानदार और जीवन को देखने का परसेप्शन बदल देने वाली कुछ और बातों को जानने के लिए बने रहें कुकू एफएम के साथ। कुछ और काम की बातें। The courage to be disliked किताब की इस बुक समरी में आपने अब तक हमारी ज़िंदगी के इंटरपर्सनल रिलेशंस को लेकर बहुत सी ऐसी बातें सुनी जिसे अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर हम पसंद और नापसंद के जाल से फ्री हो सकते हैं और नापसंद होने की सिचुएशन को भी पूरी हिम्मत के साथ एक्सेप्ट कर सकते हैं। लेखक की कही कुछ बातों को आगे बहुत ही आसान शब्दों में समरीज करने की कोशिश की गई है। उम्मीद है ये एपिसोड आपके लिए बहुत काम का साबित होगा। लेखक कहते हैं कि बहुत सी प्रॉब्लम की रूट हमारे बचपन से रिलेटेड होती है। वे हमें अपने चाइल्डहुड ट्रॉमा से फ्रीडम पाने की कोशिश करने की सलाह देते हुए कहते हैं कि हमें अपने सबकॉन्शियस माइंड को पॉजिटिव अफर्मेशन देना चाहिए, जैसे कि हमारा पास्ट हमारे फ्यूचर को डिसाइड नहीं करता, कल जो मेरे साथ होना था हो गया, लेकिन कल जो होना है वो मेरी ली जाने वाली एक्शन पर डिपेंड करेगा। मैं जैसा भी हूँ बहुत अच्छा हूँ। हर इंसान गलती करता है और गलती से ही सीखता है। लाइफ में परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता। इस तरह हर दिन खुद को पॉजिटिव अफर्मेशन देते रहने से हमारा सबकॉन्शियस माइंड बचपन के खराब एक्सपीरियंस की जगह नई थॉट प्रोसेस बना लेगा, जो हमारी पर्सनालिटी को ऑप्टिमिस्टिक बनाने में बहुत मदद करेगा। बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी में कभी न कभी इंफीरियर कॉम्प्लेक्स का शिकार होते हैं और ख़ुद को हेट करने लगते हैं। ऐसा दो कारणों से होता है, या तो हम खुद को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं या दूसरे हमें क्रिटिसाइज़ करते हैं। लेखक हमें यहाँ सलाह देते हैं कि हमें इन दोनों ही बातों को बदल देना चाहिए। दूसरों के टास्क पर कंट्रोल हम नहीं कर सकते हैं, तो जब हम कोई क्रिटिसाइज़ करते हैं तो हमें यहाँ लेखक का बताया हुआ टास्क सेपरेशन वाला रूल याद रखना चाहिए। अगर हम कोई काम नहीं कर पा रहे हैं तो इसके लिए खुद को क्रिटिसाइज़ न कर हम सबसे पहले तो छोटे-छोटे ऐसे गोल बनाने चाहिए जिसे हम समय रहते पूरा कर सकें। इसी तरह आगे दूसरे लोग हमें क्रिटिसाइज़ करते हैं तो सबसे पहले हमें ये पता करना चाहिए कि क्या हमने कोई गलती की है। अगर सच में हमसे गलती हुई है तो अपोलोजाइज़ कर उस गलती को समय रहते सुधार लेना चाहिए। इसी तरह अगर कोई काम हमें अच्छी तरह से नहीं आता है तो उसे हमें सीख लेना चाहिए। इस तरह दूसरे हमें क्रिटिसाइज़ करना छोड़ देंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई बिना कारण हमें क्रिटिसाइज़ करता है तो उसे इग्नोर कर देने में हमारी भलाई है। आजकल कंपटीशन का ज़माना है, हर कोई खुद को दूसरों से आगे देखना चाहता है। इसका नतीजा ये होता है कि बहुत से लोग स्ट्रेस में जीने लगते हैं, उन्हें दूसरों की तरक्की से ईर्ष्या भी होने लगती है। लेकिन ये माइंडसेट किसी भी इंसान को बीमार कर देता है और उसकी खुशी भी छीन लेता है। स्ट्रेस होने से हमारी बॉडी में एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल जैसे हार्मोन निकलने लगते हैं, इनकी वजह से हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। ब्लड प्रेशर बढ़ने से बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं, जैसे हार्ट बीट तेज़ होना, इंसोम्निया होना, जल्दी बुढ़ापा आना, kidney failure, digestion problems, heart attack और बहुत कुछ। अगर कंपटीशन की भावना से हमें ये सब मिल रहा है तो फिर ऐसी कंपटीशन किस काम की? इसलिए आज ही हमें अपनी सोच बदल लेनी चाहिए। ऐसा करना एक दिन का काम नहीं होता है। इसके लिए हमें अपने अंदर ग्रेटिट्यूड की भावना डेवलप करनी होती है। ये भावना भगवान को थैंक्स कहने से आती है। उसे हमारा थैंक्स कहना तो बनता ही है, क्योंकि उसी ने हमें इतना कुछ दिया है। हमारे सिर पर छत है, खाने को भोजन है, करने को जॉब है, तो रोज़ रात को सोने से पहले और सुबह उठकर हमें ईश्वर का धन्यवाद ज़रूर करना चाहिए। ऐसा करने से हमारा दिल खुशी से भर जाएगा, क्योंकि हमारे मन को ये लगेगा कि हमारे पास सब कुछ है। इसके साथ ही हमें सिर्फ अपना काम करते रहना है। दूसरों से कंपटीशन की भावना को हमें मन से निकाल देना चाहिए, तभी हम खुश रह सकेंगे। हमारी बहुत सी प्रॉब्लम्स हमारी गलत सोच का नतीजा होती हैं। देखा जाए तो वास्तव में वे प्रॉब्लम्स होती ही नहीं हैं। जैसे कुछ जैसे कुछ लोग सोचते हैं काश उनकी हाइट और ज़्यादा होती तो बहुत अच्छा होता, शायद उन्हें अच्छा पार्टनर मिलता, लेकिन इसमें कोई सच्चाई नहीं है। अच्छा बुरा आदमी एटीट्यूड से होता है, ना कि अपने शारीरिक दिखावे से। ऐसे ही कुछ लोग सोचते हैं कि अगर उन्हें ज़्यादा सैलरी मिलती तो शायद उनकी लाइफ में और ज़्यादा खुशी होती, मगर इस बात में भी कोई सच्चाई नहीं है। हम ऐसा सोचकर हमारे पास जो है उसे एंजॉय नहीं कर पाते हैं। इसलिए लेखक हमें इस तरह की सोच से दूर रहने की सलाह देते हैं। इसी तरह बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर वे अपनी गलती मान लेंगे तो शायद उन्हें लोग स्टूपिड समझेंगे, इसलिए वे कई बार अपनी गलती नहीं मानते हैं और झूठ भी बोल देते हैं। लेकिन ऐसा करने से बात बनने की बजाय बिगड़ जाती है और दूसरे लोग मन ही मन हमारे बारे में गलत सोच बना लेते हैं। इसलिए हमारे इंटरपर्सनल रिलेशंस को मेंटेन रखने के लिए अच्छा यही है कि हम गलती होने पर अपनी गलती मान लें और इसे ईगो का इशू न बनाएं। अक्सर गलती होने पर उसे एक्सेप्ट कर लेने से दूसरे लोग हमारी मदद को आगे ज़रूर आएंगे। वैसे अगर कोई गलती के लिए कोई हमें क्रिटिसाइज़ करता भी है तो हमें इसके लिए तैयार रहना चाहिए। हमें हमारी निंदा सुनने की हिम्मत होनी चाहिए। लेखक आगे बताते हैं कि हमें अपने बिहेवियर में दो बातें शामिल करनी चाहिए। एक, मुझ में हर काम करने की हिम्मत है। दो, सब लोग मेरे दोस्त की तरह हैं। जब हम इस तरह की सोच अपने अंदर डेवलप कर सकें तो हमें लाइफ बहुत ही आसान लगने लगेगी। पहली सोच के कारण हम अपने गोल को अचीव करने लगेंगे और दूसरों पर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। हमारे अंदर अपने फैसले लेने की हिम्मत डेवलप हो जाने से दूसरे लोग हमें स्ट्रांग मानने लगेंगे। इसी तरह जब हम सबको जब अपना दोस्त मानेंगे तो हमारे अंदर एक पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप होगा, जो हमारी ग्रोथ और प्रोग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी है।
आपने बहुत बार दूसरों को बोलते सुना होगा कि कभी किसी पर भरोसा मत करना, सब सेल्फिश होते हैं। लेकिन ऐसे स्टेटमेंट से नेगेटिविटी फैलती है। जब हम किसी पर ट्रस्ट ही नहीं करेंगे तो अपना गोल कैसे अचीव कर पाएंगे? जिंदगी में धोखा हर किसी को होता है, लेकिन उनसे मिले खराब अनुभवों से हम सारी सोसाइटी को जज नहीं कर सकते। इसलिए हमारे अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड का होना बहुत ज़रूरी है। तभी हमारा माइंड कुछ करने के लिए मोटिवेट होता रहेगा और तभी बड़े गोल्स हासिल करने में हम कामयाब हो पाएंगे। अपनी ज़िंदगी में हर कोई चाहता है कि वो लाइमलाइट में बना रहे, सब उसकी तारीफ़ करें, सब उसके बारे में अच्छी अच्छी बातें करें। लेखक कहते हैं कि हमारी ये डिज़ायर हमारे सारे दुखों का कारण होती है। हमारा ये एक्सपेक्टेशन हमें दूसरों पर डिपेंड होने के लिए मजबूर कर देता है। इसलिए लेखक कहते हैं कि अगर कोई हमारी काम की तारीफ़ नहीं भी करता है तो हमें नेगेटिव फीलिंग नहीं लानी चाहिए। हमें जब निराशा घेर ले तो हमें नेचर से सीख लेना चाहिए। फूल, पक्षी, बादल, भंवरे सब अपनी दुनिया में मस्त होते हैं। अगर ये किसी दूर जंगल में होंगे तो कोई ना कोई उन्हें देखेगा, न ही उनकी तारीफ करेगा, लेकिन उन्हें इस सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये सब लगातार अपना काम करते रहते हैं और मन ही मन खुश रहते हैं। इसी तरह हमें भी हमेशा खुश रहना चाहिए। हमें अपनी खुशी को दूसरों की मर्जी का गुलाम कभी नहीं बनने देना चाहिए। हमें डेली कुछ ना कुछ ऐसा करते रहना चाहिए जो हमें खुशी दे। ये कुछ बच्चों के साथ खेलना हो सकता है, किसी दोस्त के साथ चाय पीना हो सकता है, अपनी पसंद का म्यूज़िक सुनना हो सकता है, गाना गाने से लेकर डांस करने तक बहुत कुछ हो सकता है। कहने का मतलब ये है कि अपनी खुशी का रिमोट कंट्रोल हमें अपने हाथ में ही रखना चाहिए। ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको ये बुक समरी पसंद आई होगी।